हेलो स्टुडेंट्स मैसेल्फ मोहिट सिहाग टीम जो लोजी CLC सीकर से आज हम लोग हमारी जो यूनीक टेस्ट सीरीज है बायो कैम उसका 16th नंबर जो पेपर है जो लोजी का उसको हम डिसकस करने जा रहे हैं हमारा टॉपिक है है यूमन रिप्रोड़क्शन एंड रिप्रोड़क्टिव हेल्थ सो कम्प्लीट NCRT बेस्ट फॉर नीट एक्जाम मारे बायो कैम का 16 नंबर जो पेपर है उसको डिसकस कर रहे हैं फॉस्ट कोश्चिन है मारा विच्च ओ फॉलोइंग नैचुरल कॉंट्रसेप्टिव मेथर यूस्ट टू प्रिवेंट अन्वांटेड प्रेग्रेंसी निवन में से कौन सी प्राकृति गरब निरोधन को रोकने के लिए किया जाता है फर्स्ट ऑप्शन है इंट्रा यूट्राइंड डिवाइस आयोडी आयोडी हमारा नेचुरल मेथड के इंदर नहीं आता सेकंड ऑप्शन पेरोडिक एपस्टी सेंस बिलकुल आवदिक समय हमारा नेचुरल मेथड है इसलिए हम सेकंड ऑप्शन के साथ जाएंगे थर्ड ऑप्शन ट्यूबक्टोमी की बात करें या कॉंट्रा सैप्टी पिल्स की बात करें यह भी थर्ड और फॉर्थ ऑप्शन यह भी मारे नेचुरल मेथड में नहीं आते तो हमारे फिर्स्ट क्वेशन का अंसर है सेकंड प्रियोडिक एपस्टिटेंस या फिर अवदिक समय नेक्स अगले बढ़ते हैं कि क्वेशन नमबर सेकंड की तरफ फॉर्फेशन के इनलैं नवें से कौन सा अधिक से कम की ऑर नहीं है सॉरी हम उसे चेक करना है जो कि हाय तूलोर की ऑर नहीं है सेमिन फरस ट्भीविल वसा इन्फरेंशिया एपडी डइमेस सेकेंड है मेंरी ट्भीविल अगला है मेंरी डक्त नेक्स है मेंरी एम्पूला थार्ड आप्शन है cell of gygot, cell of morula, cell of blastocyst इसमें जो हमारा third option है cell of gygot, एक cell cell of morula, 8 to 16 cell cell of blastocyst, यह भी बढ़ता वक्रम है यानि लगातार बढ़ रहा है यानि यह low to high की तरफ जा रहा है इसलिए हमारा third option है cell of gygot, जो single होती है cell of morula, 8 to 16 cell of blastocyst, जो third option है वो बिलकुल high to low की तरफ नहीं है यह low to high की तरफ है इसलिए हमारा option आएगा third इसके लिए या अगर हिंदीम देखे तो युगमनस की कोशिका, मुरूला की कोशिका, कोरक पुट्टी की कोशिका एक, 8 से 16 और उससे जादा यानी लगाता low to high जा रहा है जबकि हमें चेक करना था की high to low नहीं है इसलिए मारा option आएगा third नेक्स्ट है, RCH STI stands for RCH और STI की फिलफर्म पूछिए इसने फर्स ओप्शन हमारा reproductive and child healthcare RCH के लिए सही है and seminal tract infection respectively STD के लिए ये option गलत है next, second है reproductive and community healthcare first के लिए गलत है, RCH की full form ये नहीं है third है reproductive and child healthcare सही है RCH के लिए next, and sexual transmitted infection respectively STI के लिए भी सही है इसलिए मारे पास ये option आएगा third next अगले question की तरफ बढ़ते हैं, question number fourth which one note a correct statement इन में से जो correct statement नहीं है, हमें उसे identify करना है female reproductive parts along with the pair of memory glands are integrated structurally only ये वर्ड दे रखा है, structurally only to support the process of ovulation, fertilization and pregnancy first statement ही correct नहीं है reason, यहां structurally and functionally दोनों वर्ड आने चाहिए थे जबकि यहां सिरफ एक word आया है structurally only, that's why first option जो है मारा वो correct नहीं है हिंदी में बात करें तो मादा जननतांत्र के भाग एक जोड़ी स्तन ग्रंतियों के साथ केवल संडरचनात्मक रूप से यह जो वर्ड केवल है संडरचनात्मक रूप से यह जो है statement को गलत कर रहा है क्योंकि यहां संडरचनात्मक और कार्यात्मक दोनों वर्ड आने चीए स्ट्रक्शनली एंड फंक्शनली दैट स्वाइं मारा फर्स्ट ऑप्शन क्या है करेक्ट नहीं है सेगंड स्टेडमेंट बढ़ते हैं इन टेस्ट्यू बेबी प्रोग्राम दि ओवम एंड स्पर्म और में भी ओफ डॉनर बिल्कुल डॉनर के हो सकते हैं अगर स्पर्म काउंट कम है या स्पर्म में फटलाजेशन के अबिलिटी नहीं है या स्पर्म है ही नहीं उसके पर चो औरिजिनल पैरेंट के या मेल पै टेकनोलोजी या फिर ए यार्टी बिल्कुल सही है स्टेट्मेंट इन एबिलेटी टू कंसीव और प्रड्यू चिल्डरन एवन आफ्टर टू इयर ओफ अन प्रोटेक्टेड सेक्श्वल को हैबिटेशन इन इस कोल्ड इन फर्टिलिटी बिल्कुल सही है दो वर्ष से दो वर्ष तक ऐस रख्षित सेवाग के वावजूत गिरवधार्ण या बच्चे उत्पन ना हो पाने की स्तिती को बंदिता कहते हैं मतलब सेकिंड थार्ड और फॉर्स स्टेट्मेंट है फि यू रोंग है क्योंकि या स्ट्रक्श्रली ओनली दे रख्या यहां अचीता स्ट्रेक्श्रली एंड फंक्श्नली तो हमारा फॉर्थ क्वेशन का आंसर आएगा फस्ट कि अग्याइब करते हैं कॉस्टन नंबर फाइव की तरफ दिक करेंट सिक्वेंस ऑफ रिप्रोड़क्टिव इवेंट इन हुमन यहां कहें जनन की घटनाएं हैं उसकी सही सिक्वेंस क्या है फस्ट दे रखा है गेमेटोजेनेसिस बिल्कुल सहीए पहले गेमेटोजेनेस होगा दूसरा है फेटलाइजेशन फिर है इंप्लांटेशन फिर इंसेमिनेशन गलत फर्स्ट ओप्शन की सही नहीं है मारा सेकेंड गेमेटोजेनेसिस जस्ट्रेशन जस्ट्रेशन यानिंग घरवावदी पहले आ गई है और वीरे सेचन बाद में हुआ है यह भी गलत है बिल्कुल सब्सक्राइज ऑप्रुप्शन है सबसे बले गेमेटिका फोर्मेशन हुआ गेमेटोजेनेसिस फिर फिर फिमेल जेनटायल पाथ में उसकी अंट्री स्पर्म की इंसेमिनेशन गीनिकरी आ कउंट्र कीं और फिमेल गेमेट अपस में फि受स्या यानि जिसे हम कह सकते हैं और लास्ट में पार्चुरेशन के थ्रू जो बेबी का बर्थ है वो होता है तो हमारे लिए इस क्वेशन का अंसर होगा थर्ड यह बिल्कुल सही सिक्वेंस को फॉलो कर रहा है नेक्स क्वेशन की तरह पढ़ते हैं क्वेशन नमबर सिक्स दा फंक्शन ऑफ सर्टोली सेल इस सर्टोली सेल का काम पुछा गया मैं आपे प्रोवाइड निट्रीशन टू दा इंटरस्टेशियल सेल नहीं वो जम सेल होना चाहिए था इसलिए फर्स्ट वल ऑप्शन हमारा क जो सब्सक्राइब का काम यह काम यह काम है इंटरस्टेशन सैल्य या लेंडिंग सेल्स का थर्ड गलत cells from the blood-brain barrier बिल्कुल नहीं है blood-brain barrier का formation नहीं करती इस लिए इस question के लिए मारा answer होगा six, secretion some factors under the response of FSH which help in the sperm eogenesis FSH के प्रवाव में कुछ गटकों का स्तराव करती है जो सुक्र जनन में साहिता करते हैं sperm eogenesis की process तब ही हो पाएगी जब वहाँ cytoli cells जो हैं वो factors देंगी ताकि spermated को spermatozova के अंदर convert किया जा सके तो question number six के लिए मारा answer है second लेक्स बढ़ते है question number seven की तरफ statutory ban on the immunosynthesis in India was necessary because immunosynthesis की वैदानिक प्रतिबंद क्यूं आवशक है भारत में it is very expensive ऐसे कोई खास बात expensive के ऊपर देखा जाए तो नहीं कह सकते हमकी इसलिए से बेंड कर रखा है या इसके लिए इसको statutory ban हमने प्रतिबंदित कर रखा हो it is an invasive procedure यह आक्रमक प्रक्रिया है यह भी नहीं कह सकते it carry higher risk of abortion यह abortion के जो है वो chance रखती है यह abortion हो सकता है it can use for sex determination सबसे man reason इंडिया में यही है कि यहाँ female forticides यानी मादा भ्रून की हत्या के लिए इसे manly use किया जाता है जो इसका use नहीं है इसके लिए यह इसका क्या है miss use यानी यह procedure नहीं था कि हम immunosynthesis इसलिए करें immunosynthesis इसलिए किया जाता है ताक्कि chromosome से related कोई abnormality है chromosome के number से regarding chromosome की structure के regarding तो हम immunosynthesis के through पता कर सकते हैं कि बच्चा जो embryo stage के अंदर है उसमें किसी टाइब की genetical disorder regarding chromosomal number और chromosomal shape तो नहीं है इसलिए immunosynthesis ये इसका use किया जाता है लेकिन इंडिया में इसका miss use जादा हो रहा है और miss use क्या है कि यहाँ मादा कन्या भून हत्या के लिए इसे यूज किया जाता है इसलिए इसे वैदानिक प्रतिबन के साथ में लागू किया गया था या वैदानिक प्रतिबन इसके लिए है आवशक है आंसर क्या जाएगा फॉर्थ सेवंथ क्वेश्चन का नेक्स्ट की तरह बढ़ते हैं क्वेश्चन नुमर एट टेस्टिस आर सिचुएटेड आउटसाइड दे अब्डोमिनल कैवेटी विदिन ए पाउच कॉल्ड सेक्रटम इस नेसेसरी इस सेक्रटम में टेस्टिस क्यो मिलते हैं यह वहां प्रिजेंट क्यों होते हैं इसका रीजन क्या है सेक्रटम कैन कंटेंड लेंथी डक्ट फॉर दी ट्रास्फर ऑफ दस पर्म ऐसा कोई खास बात नहीं कि उसको लेंथी डक्ट है जो की स्पर्म को ट्रास्फर के लिए हमाई जुरूरी होता है इसका मैं नहीं आएगा सेकेंड सेक्रोटम रिद्यूस दप्रेशर ओवर दी टेस्स ऐसा भी कोई खास नहीं कि वो प्रेशर को रिद्यूस कर रहा हूं थर्ड सेक्रोटम हैल्प इन मैंटेन लो टेंप्रेचर ऑफ टेस्टिस टू टू पॉइंट फाइव डिग्री विच इस नेसे प्रोडक्शन व्रशन व्रशनकोष के तापमान को कम रखता है शुक्राणू उत्पादन के लिए क्या है आवशक बिल्कुल सही है हमारा इस क्वेशन का अंसर आएगा थर्ड कि अगर दो से दो पॉइंट पांस डिग्री कम नहीं होगा टेंप्रेचर बोडी से तो वहां टेस्टिस में स्पर्मेटोजनसिस नहीं हो सकता यह वह अब्डोमिन से आगे नीचे डिसेंड होते हैं सेक्रोटम के अंदर तो क्वेशन नमरेट का अंसर हमारा है थर्ड लेक्स्ट कॉस्चन नमर नैनं की तरह बढ़ते हैं विच्छ फॉलॉइंग इस कर्ट रिगार्डिंग लोकेशन ओफ साट ऑफ स्पर्मेटोज गोनिया सतौली तो झां अँनों कहां है उनकी लोकेशन की वारे में पता करना है सटोली सेल इन सेमनी फेरस टुब्यूल और स्पर्मेटोगोनिया इन बिट्विन सेमनी फेरस टुब्यूल गलत क्योंकि दोनों की दोनों ही काम लेंगे हमें इन ही सेमनी फेरस टुब्यूल में Sertoli cell in between Samniferous gewill and Spermetogonia in the Samniferous gewill यह भी नहीं है Both Sertoli cells and Spermetogonia are located between Samniferous gewill between नहीं अंदर होते है इसलिए यह भी रही नहीं है Both Sertoli cells and Spermetogonia are located within Samniferous gewill दोनों के दोनों इस सर्टोली सेल सुक्र जनन लिकाओं के अंदर उपस्तित होते हैं इसलिए हमारे क्वेशन नंबर नाइन का अंसर है फॉर है क्लियर क्वेशन नंबर टैन की तरफ मूव गड़ते हैं दी फाइनल स्पर्मेशन वह प्रोसेस है जिस प्रोसेस के थू जो स्पर्मस है वह रिलीज होते हैं सैमनी फेरस ट्यूब्यूल से तो क्वेशन नंबर टैन का अंसर आजाएगा स्पर्मेशन next question number 11 पर आते हैं consider the following disease कौन कौन सी है पहले है गौनेरिया सिफेलेस जेंटल आर्पिस ट्राइकोमनेसिस हैपटेटीज एड्स ठीक है सारे के सारी हमारे sexual transmitted diseases है out of these how many bacterial disease आर इन में से bacterial disease कौन सी है जो reproductive tract infection RTI produce करती है सबसे पहले start करते हम लोग गौनेरिया से निसेरिया गौनेरिया हमारा एक bacteria है जो कोज़टीव एजेंट है कोज़टीव बैक्टीरिया है इस disease के लिए गौनेरिया होगा हमारा ट्रीपोनीमा बैक्टीरिया है जो प्रड्यूस करता है क्या सिफैलिस सिफैलिस के लिए सही है जेंटल वार्ट्स गलत यह वाइरल डिजीज है ट्राइकमोनेसिस यह भी आपका एक्टीरियल िजीज नहीं है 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 अब ये यह आपका वाइरल डिजीज है है इसको प्रड्यूस करता है एट्स हैस्टीरिया और सेफैलिस ही हमारी बैक्टीरियल सेक्श्वल transmitted disease या reproductive tract infection प्रेड्यूस करते हैं इसलिए मारा question का answer आएगा third second तो टोटल इस question में दो ही है ऐसी reproductive tract infection diseases जो की bacteria से प्रेड्यूस होती है फिर्स्ट कुनेरिया सेकेंड सिफेलिस लेक्स बढ़ते है question number 12 की तरफ which of the following group of cells do not undergo in mitosis उन cells के group को बताओ जो mitosis नहीं करती है primary spermatocyte neurons और RBC primary spermatocyte meiosis करता है आपका neurons और RBC में cell division की ability नहीं होती तो first option जो है यह बिलकुल correct है कि primary spermatocyte मियोसिस करेगा not mitosis neuron RBC cell division कर नहीं सकती इसलिए 12 question का मारा first option है वो correct है second पढ़ते है spermatozoa, glomerulosa cells and spermatogonia सबके सब mitosis कर सकते है zygote, epithelial sperm ठीक neurocides, primary site, endo, material cells तो first जो option है मारे 12th question का इन में तीनों cells ऐसी है जो कि mitosis नहीं कर सकती do not undergo in mitosis तो 12th question का अंसर आएगा first question number 13 during pregnancy the menstruation cycle stop in which phase अगर pregnancy हो जाती है तो कारपस लूटियम बना रहेगा और कारपस लूटियम अगर बना रहता है इसका मतलब next menstrual cycle नहीं आएगा यानि menstrual cycle कुछ time के लिए क्या हो जाएगा stop till pregnancy period ऐसा कब होगा जहां कारपस लूटियम बना है उसी phase में होगा कारपस लूटियम जिस phase में बनता है उस phase को हम बोलते हैं luteal phase तो हमारे इस question का अंसर आ जाएगा fourth कि luteal phase में menstrual cycle रुक जाएगा अगर pregnancy होती है तो क्योंकि कारपस लूटियम बना रहेगा और कारपस लूटियम बना रहा endometrium maintain रहेगी next menstrual cycle नहीं आएगा तो 13 question का अंसर फॉर्थ next question number 14 cyclic menstruation is an indicator of चक्रिय आर्तव किसका सुचक है reproductive phase between childhood and menarch बच्पन और रजो दर्शन के बीज बिलकुल नहीं क्योंकि इस टाइम पर child rule के अंदर FSHLS दोनों present नहीं होते reproductive phase between menopause and all days menopause के अंदर menstrual cycle क्या हो गया था बंद हो गया था इसलिए menopause और all days भी नहीं आ सकता second option भी नहीं आएगा adolescent phase between birth and the menopause birth से लेकर कि सौरवस्ता पर जनम के बीच रजो निवरती next है reproductive phase between menopause बिलकुल सही है menopause first menstrual cycle का आना menopause menstrual cycle का 45 या 50 year की age के अंदर बंद हो जाना इन दोनों की बीच जो टाइम पिरिएड है यानि पिबिटरी पिरिएड में menopause start हुआ 45-50 year की age के अंदर menopause यानि menstrual cycle क्या हो गया बंद इन दोनों की बीच जो time period है वो हमारा क्या होगा menstruation indicator है cyclic menstruation indicator तो question number 14 जो है इसका अंसर आजाएगा fourth next बढ़ते है question number 15 consider the following disease like ठीक है disease that are completely curable if detected early in treatment properly hepatitis B curable नहीं है चाहे इसे detect कर लिया जाए earlier तो भी trigomonasus curable है goneria curable है cephalis curable इसका उपचार संबव है AIDS का भी treatment उपचार संबव नहीं है ये भी curable नहीं है and gentle harpes इसका भी treatment possible नहीं है यानि इसे भी अगर early date कर लिया जाता है तो भी ये non curable disease में आती है तो हमारे पास option में trichomonasus first गलत AIDS goneria गलत goneria, cephalis गलत, hepatitis and gentle harpes तो fourth वाला है hepatitis B और gentle harpes इसके अंदर दे रखा है तो 15 question का हमारा जो answer है following disease, curable, hebडेटर अलट लिया sorry है पूछ रहा है कि curable कोंसी है curable को पूछ रहा है ये curable के अंदर goneria और cephalis हमारी क्या है curable, hepatitis B, gentle harpes और AIDS curable नहीं है ठीक, तो इसको अंसार रहेगा goneria और cephalis क्यों? क्योंकि दोनों की दोनों early stage में क्या है? curable है trigomonasus curable है लेकिन hepatitis B curable नहीं है जैसे कि हमने टिकर रखा इसके अंदर hepatitis B, harpes और AIDS curable नहीं है इनको छोड़ कर ये तीनों curable थी AIDS option में आगे है इसलिए हम नहीं लेंगे third option हम लेंगे कि goneria और cephalis दोनों की दोनों early stage में डिटक होती है है तो इसे हम क्योर कर सकते हैं question number 16 the tertiary follicle can differentiate from secondary follicle by the presence of and drum वो cavity जो कि tertiary follicle के अंदर present होती है known as a and drum वो सिरफ tertiary follicle में थी secondary follicle में नहीं थी तो हम कह सकते हैं कि antrum की presence की वज़े से हमने उसे अलग किया है answer आएगा 16 का fourth next बढ़ते है question number 17 की तरफ lending cells के बारे में पूछा है are present in seminiferous tubules and secret and rosen ये seminiferous tubules के अंदर नहीं बलकि seminiferous tubules के बीच में present होती है यहां present होती है यानि seminiferous tubules के बीच में are present in seminiferous tubules are present between seminiferous tubules बिलकुल सही है and secret and rosen male sex hormone testosterone को यह बोला जाता है तो मारे question number 17 cancer आजाएगा third यह present है seminiferous tubules के बीच में इस जगह पर इस जगह को बोलते हैं interstitial space इसलिए lending cells का दूसरा नाम है interstitial cells next question number 18 पर आते है which are the following stage of developing ovum found in the menstrual flow यानि menstrual flow के साथ में बहार निकल रहा है female gamit तो किस stage के अंदर होगा secondary follicle ट्रॉस्ट्री follicle primary site या फिर secondary site हमारा answer आजाएगा क्या secondary उसाइड जिसका fertilization नहीं हुआ वो मैंस्टल फ्लों के साथ में जा निकल गया बाहर तो एटीन का answer fourth आते हैं लेक्स आते question number 19 पर which of the following statement is correct surgical method of contraception prevent gamit fertilization गरब निरोदक की सल्य के रिए विदिया युगमक की निसेचन को रोकती हैं बिलकुल रोकती हैं साब उससे युगमक का transfer रुख जाएगा some sexual transmitted disease are completely curable बिलकुल कुछ curable होती है जो बताया था मैंने अभी habitat is B, AIDS और gentle words को छोड़ दो तो बाकि सारी लगबक क्या है curable है in embryo transfer technology gamits are always transfer into uterus इसमें embryo transfer के अंदर अगर हम उसको transfer कर रहे हैं तो वो uterus के अंदर जाए हमेशा ऐसा possible नहीं है हम उसे फैलोपेंट ट्यूप में भी transfer कर सकते हैं जैड आई एफ्टी जाइगोड इंट्रा फैलोपेंट transfer हमारे पास एक method था available है इसलिए third पूरी तरह correct नहीं है सहली दा new oral contraceptive for the female content steroidal preparation नहीं आना चाहिए था it's a non-steroidal preparation तो हमारा third sorry fourth गलत है third गलत है a और b दोनों क्या है सही option के अंदर हमारे दे रखा है first a and b तो अब 19 में option first के साथ जाएंगे next question number 20 in which of the following intra uterine transfer take place spermatozoa और zygote in IVF in vitrofile fertilization और embryo transfer के बारे में बात कर रहा है कौन सा अंत्याग रवाशे स्तानांतरन होता है ठीक है early embryo in IVF and SUZI embryo more than 8 blastomere in IVF and ET and semen in IUI intrauterine embryo transfer ET next sperm in ICSI and zygote in ZIFT तो इसमें intra uterine transfer के बारे में बात कर रहा है तो embryo more than 8 blastomere हम transfer करते हैं and ET ठीक है semen हम इसमें inseminate कराते हैं uterus में तो मारा जो third option है वो बिल्कुल correct है कि embryo more than 8 blastomere uterus में uterine transfer रखा है कर सकते हैं embryo transfer कई method है आपका और semen को हम directly inseminate करा सकते हैं किसमें uterus में third option correct है हमारा next question number 21 the ejaculatory duct formed by the union of ejaculatory duct किसके union से बनती है यह बनती है हमारी seminal vesicle और इसमों option दे रखा है वसा डिफ्रेंशिया और epididymis नहीं समयनल vesicle epididymis नहीं first दोनों option नहीं आएंगे next है वसा डिफ्रेंशिया duct of seminal vesicle बिल्कुल सही है इधर से आती थी आपकी वसा डिफ्रेंशिया यहां था seminal vesicle और यह थी इसकी duct दोनों जब union कर लेती हैं तक इसे बोला जाता है ejaculatory duct तो ejaculatory duct as such यह थी किस से बनी की वसा डिफ्रेंशिया आई साथ में जो duct थी seminal vesicle की वह आई तुम्हारा आंसर आजाएगा थर्ड ट्वंटी फ़स्ट क्वेश्चन में अ कि अ कि कोश्चन नमर ट्वंटी टू डाइग्राम दे रखा है और पूछ रखा है बी सी ए बी सी के बारे में पूछ रहा है इसमें पूछ रहा है कि वसा काई 繌कन सी है यह रही नेक्सट समार्दल वैसिकल कहा है यह रहा समार्दलवैसिकल घ्र के यह रही तो option कि आजाएगा बी ए और सी फॉर्थ Option आजएगा इसका वॉश्चन नमर ट्वंटी टू का question number 23 की तरह बढ़ते हैं in adult human is testis is spherical in shape with the length of 4 to 5 cm and width of 2 to 3 cm next spherical in shape length of 2 to 3 4 to 5 oval shape पहले दोनों के अंदर जो गलत है वो क्या है spherical shape यह नहीं होती है testis की इसलिए first और second option हमारा गलत है third oval shape length of 2 to 3 oval shape सही है लेकिन length गरबड़ गरदी इसने यह गलत है 23 में fourth option है oval in shape बिल्कुल सही है with length of 4 to 5 cm and width of 2 to 3 cm बिल्कुल correct तो आकरती में अंडाकार लंबाई में चार से पास सेंटिमेटर और चुडाई में दो से तीन सेंटिमेटर 23 नमबर क्वेश्चन कहां सरा जाएगा फॉर्थ next पढ़ते हैं question number 24 की तरफ match the following animal with their mode of reproduction ठीक है match करते हैं हमीबा के लिए binary fusion पेरामीशियम के लिए भी हम binary fusion ही यूज कर सकते हैं hydra के लिए हम यूज करेंगे birding sponge के लिए हम यूज करेंगे jamules हमारा option आता है a में third b में third c में first और d में second यहीं 24 का answer आजाएगा कौन सा fourth next बढ़ते हैं question number 25 की तरफ the functional memory gland of female located on वो कहां located होती है luteus maxius muscles के उपर नहीं factoris major muscle के उपर बिल्कुल correct ncrt में जो memory gland का डाइग्राम दे रखा है उसमें clear cut mention है इन muscles का नाम factoris major muscles answer आजाएगा second next question number 26 की तरफ मूल करते है in graphene follicle the secondary site forms which layer around it itself कुल मिला कर बात यह कहना चाहता है कि विच एक membrane secreted by the ovum itself या secondary site itself उसका नाम था जोना पहले सुड़ा primary egg membrane जिसका secretion खुद gamit करता है second option question number 27 column A और B दे रखा है और हमें match करना है trophoblast amended blastocyst नहीं group of cell differentiated outer layer of the blastocyst ठीक है cleavage group of cell that would differentiate as embryo mitotic division of the zygote फॉर्टा दाएगा implantation embedded of the blastocyst in endometrium inner cell mass group of cell that would differentiate as embryo तो इसके अंदर हम चेक करें तो A में third B के अंदर A में fourth sorry B में third A में fourth और एक में इसमें करेक करते हैं रुको दुबारा ट्रोफब्लास्ट आउटर लेयर अच्छा यह है third है of the blastocyst cleavage mitotic cell division implantation में आजाएगा blastocyst of endometrium inner cell mass में आजाएगा differentiate into the embryo तो A में third और B के अंदर fourth C में first और D में second हमारा option आ रहा है third correct question number 27 गांसर है third clear next move करते question number 28 की तरफ whose secret whose secretion of the following does not essential for the maturation and mobility of sperm किसका स्ट्राव सुक्राणों के परिपक्वन और गती शीलता के लिए आवशक नहीं है एपिटी डाइमेज वसाडिफ्रेंशिया समाइनल वैसिकल प्रोस्टेट बिलकुल तीनों का जरूरी है यूरत्रा का secretion हमारे sperm के maturation और उसके mobility यानि गती शीलता में कोई participate नहीं करता कोई जरूरी नहीं है इसलिए 28 गांसर आजाएगा fourth नेक्स्ट बढ़ते है क्वेश्ट नोर 29 की तरफ दी प्रोसेस ओव जैनेसिस इस इनिशियेट ड्यूरिंग प्यूट्री एंब्रियों डिलॉप्मेंट उजनेसिस स्टार्ट हो जाता है एंब्रियो स्टेट के दोरान ही प्रुणिये प्रेवर्दन की अवस्ता में ही इसका क्या हो जाता है आरंबन या फिर स्टार्ट तो गोश्ट नमबर 29 का अंसर आएगा हमारे पास सेकेंड लेक्स्ट थार्टी नमर क्वेश्चन बढ़ाते हैं इरुथ्रल मेर्टस किसके लिए है एक्स्टनल ओपनिंग है मेल के अंदर इरुथ्रोजंटाइल ट्रेक्ट की वहारा उप्शन आजाएगा थार्ड सीधा इरुथ्रल मेर्टस उसे तो बहुत बोला था जिसमें इरु मुत्राशे मुख या फिर इरुथ्रल मेर्टस तो क्वेश्चन नमबर थर्टी कांसरा जाएगा थर्ड लेक्स्ट क्वेश्चन नमबर थर्टीवन कंसिडर दे फॉल्वावस्ता के दोरान किसका स्थरा होता है इसमें सबसे पहले आएगा आपका HCG जो सिरफ embryo stage में ही आएगा दूसरा human placental lactogen HPL दो और तीसरा है relaxin जो कि pregnancy के last में partulation के time पर आता है तो HCG आपका HPL और relaxin option है मरा fourth clear आतो नेक्स आते हम question number 32 के उपर question number 32 में मैं पूछा है in the process of oogenesis कि दा उसाइट टंप्रेरी अरेस्ट एट विच फेज अंडिजन की प्रकरिया में उसाइट किस प्रावस्ता में एस ताहिरूप से अबरूद हो जाता है option first है मरे पास interface of the mitotic division माइटोटिक डिविजन होता है नहीं फर्स नहीं आएगा second फ्रोफेज फर्स्ट फर्स्ट ऑफ माइटोटिक डिविजन माइटोटिक डिविजन नहीं होता यह भी नहीं आएगा सकता है reason क्योंकि कुछ स्चाहिं के लिए वह इस प्रोफेज स्ट औफ इंदर इश के इनदर उप्रोफेज फर्स्ट की ंस्टस के प्रोफेज सट की तरड ऑप्शन है मेटा फेह यह सब्सकते हैं कि प्रोफेज में हम इसके साथ सकते हैं तो इसfikा gonna ऑप सबते हैं नेक्स नाते हैं कोश्चन नुबर 33 पर एंसिवाजबु दिफरेंशीयेट फ्रॉम-प्राय्मरी उसाइट प्राइमरी फोलिकल और प्राइमरी उसाइट में अंतर बताओ एंटरम ग्रेनलोसा सेल जोना पहले सुडा या फिर जोना रेटिकुलेरिस प्राइमरी उसाइट जो की मियोसिस स्टार्ट करेगा उसकी चारों तरफ अगर मेंब्रेन ग्रेनलोसा लेयर प्रेजेंट है जिसे हम नॉर्मली रिप्रेजेंट करते हैं एमजी से ग्रेनलोसा सेल की लेयर मेंब्रेन ग्रेनलोसा अगर है तो हम उसे प्राइमरी फोलिकल कहेंगे तो प्राइमरी फोलिकल और उस साइट में सिरफ एक अंतर इस लेयर क बनी किसे ग्रेनलोसा सेहल से आंसर जाएगा सेकेंड कणिकी है कोशिकाउं कास्तर सिरफ और सिरफ प्राइमरी फॉलिकल पर मिलता है प्राइमरी उसाइट पर नहीं मिलता तो कॉश्चन नमबर 33 कांसर आजाएगा मारे पास सेकेंड नेक्स्ट मू़गटे हैं कोश्चन नमबर 34 की तरफ थीका इंटरना थीका इस्टरना ये दोनों के दोनों मिलती है डूर्श्री फॉलिकल या तbear क पुटक पर थीका इंट्रना का यक काम और भी है कि एस्ट्रोजन का क्या करती है, सिक्रेशन तब दौनों प्रेजन्ट है डूर्श्री फॉलिकल या तरवतियक पुट्टिका पर कि वर्शन नमर 35 मेंब्रेन जोना पेलसुडा फॉर्मड बाई खुद फिमेल गैमिट इसका सिक्रेशन करता है और फिमेल गैमिट जो है इसमें फ्रैमरी उसाइटिक सेकेंडरी उसाइट ओवम या फिर पोलर बोड़ी तो इसके अंदर हमारा बैस्ट ऑप्शन होगा कौन सा सेकेंडरी उससाइट जो है यह खुद उस जोना पेलसुडा का क्या करता है फॉर्मिशन करता है 36 इन विच ओद फॉलइंग माइटोटिक सेल डिविजन इस नोट इटसेल्फ ए मोड ओफ रिप्रोड़क्शन सिंपल कहने का मतलब है यूनी सेललर कोई भी लिविंग ओगनिजम है उसने अपनी बोड़ी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिया यानि एक से टाइ इस सिरफ उनमें मिलेगा जो की यूनी सेललर होते हैं तो उनमें हम कह सकते हैं कि माइटोसिस ही रिप्रोड़क्शन का मोड है यह पूसरा किन में नहीं है उनमें जो की क्या है आपका मल्टी सेललर और मल्टी सेललर इन तीनों में से कौन सा है हाइड्रा प्लाजमोडियम अ कि नेक्स आते हैं क्वेश्चन नमबर 37 की तरफ कॉलम मैच करना है है इसमें होगा है डिटी मेट्रियल मिडल पीस एनर्जी का चेंबर की माइट्रोकॉंड्रिया होता है वहां पर एक्रोसोम लाइटिक एंजाइम रखता है जो कि एक मेंब्रेन को पेनेट्रेट करने में काम आएगी टेल स्पाम की मोबिलिटी मैच करें ए में फॉर्थ छीक बी में थार्ड सी के अंदर फर्स्ट और दी में सेकंड हमारा जो ऑप्शन है थर्टी सेवन नम्बर क्वेश्टन का हो आएगा सेकंड क्वेशन नम्बर तर्टी एट ए मैथर्ड ओफ डारेक्टली इंजेक्टेड स्पाम इंटु ओम इंडू आर्टिफिशल स्वरी एसिस्टेट रिप्रोडुक्टिव टेक्निक्स इसमें आजाएगा इंट्रा साइटो प्लास्मिक स्पाम इन्सेमिनेशन आइसी एस आई ड 39 चूज दी राइट वन अमंग्द स्टेट्मेंट गिवन बिलो इन में से सही कथन को में ढूंडना है आयोडी इस आ जनरली इंसर्टेड बाइड डॉक्टर और एक्स पार्टनर्स ठीक है आयोडी इंक्रीज फेगोसाइटीस इस एक्षन इन दा फैलोपेंट ट्यूब ग गलत है हमारा आयोडी सप्रेस पर मेटोजनसिस गलत आयोडी इस वन इंसर्टेड नीड रिप्लेस ट्वाइस एड डेली गलत आंसर क्या जाएगा फस्ट स्टेट्मेंट गिवन बिलो राइट को डूनना था तो 39 में आंसर आएगा फस्ट question number 40 in additional benefit use of condom condom का additional benefit क्या है अत्रिक तिलाब क्या है इससे हम बच सकते हैं sexual transmitted disease just like AIDS तो sexual transmitted infection STI या AIDS से भी बचा जा सकता है by using condoms तो इसका अंसर आएगा थर्ड उपयोगरता को STI और S से बचाओ करवाता है या कर सकता है question number 41 the correct statement regarding IVF ZIFT in vitro fertilization zygote intra-filippine transfer procedure के बारे में पूछ रहा है में in the sperm and ovum are always from husband and wife respectively जरूरी नहीं है डॉनर भी यूज कर सकते हैं फर्स statement बिल्कुल correct नहीं है next जाइगो ट्रांसफर इंटू यूट्रस ZIFT की बात कर रहा है यूपिन ट्यूब में चाहिए गलत है ओवा फ्रॉम वाइफ डॉनर स्पम फ्रॉम हस्बेंड डॉनर बिल्कुल सही थार्ड ऑप्शन फॉर्थ चैक करते हैं फोर सेल एंब्रियों नहीं को यूट्रस में ट्रास्फर किया जाता है इसलिए आंसर क्या आएगा थर्ड कोशन नमबर फॉर्टीटू दे प्राइमरी उसाइट कंप्लीटली इट्सेल इट्स फर्स्ट मियोटिक डिविजन इज अपना पहला अर्ज सुत्री विभाजन या माइट्रोटिक डिविजन कोन पूरा करता है प्राइमरी सेकेंडरी ट्रस्ट्री या ग्राफियन ट्रस्ट्री फोलिकल में हमें सेकेंडरी उसाइट और फॉर्स्ट पॉलर बोडी मिली थी तो क्वेश्ट नमबर फॉर्टीटू का अंसर चाहिए बहिए अंसर क्या जाएगा फस्ट टू एंच एल डिप्लोइट सेल में 46 नमबर क्रोमोसोम जो मियोसिस के लिए जाएगी क्वेश्ट नमबर 44 विच ओट फॉलोइंग हैस डिप्लोइट नमबर ओफ क्रोमोसोम एस तू एंच एल यानि डिप्लोइट होनी चीए और प्रोमोसोम नमबर 46 होना चीए सेकेंडरी उसाइट हेप्लोइड होती है पॉलर बोडी हेप्लोइड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइड बिल्कुल डिप्लोइड होता है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइड हेप्लोइड होता है तो कोश्ट नमबर 44 का आंसर कितना जाएगा आंसर जाएगा थर्ड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है क्रोमोसोम का नंबर कितना है 23 प्रात्मीक स्पर्मेटोसाइट कोशिका क्वेशन नंबर 45 इलाज नंबर ओव विच टाइप फॉलिकल डी जन्रेट दूरिंग दा फेस प्रॉम बर्थ न्पीबिटरी जनम से नंबस्ता के बीच में बहुत से प्राइमरी फॉलिकल जो है वो डीजन्रेट हो जाते हैं इन्हें फॉलिकुलर अट्रेशिया प्रोसेस को और अट्रेटिक फॉलिकल उनको बोला जाता है इसमें कौन आएगा आपका प्राइमरी फॉलिकल जो है वो लगातार क्या होत होता है डीजन रेट होता है बनते कई लाख हैं लेकिन बस्ते शिर्फ शिक्स्टी टू एटी थाउजन टी है इसलिए फार्ट थर्ड ऑप्शन फॉर्टी फाइव का कोशन नमर 46 इन विच फेज ओफ दी मेंस्ट्रोल साइकल दा हार्मोन प्रोजेस्ट्रोन सिक्रेट लार्ज अमाउंट यह करता है कारपस लूटियम और कारपस लूटियम जिस फेज में आता है उसे बुला जाता है लूटियल फेज तो कोशन नमर 46 का अंसर आजाएगा और एक ही बार पी गटेन करेगा प्रोजेस्ट्रोन और वह भी लूटियल फेज में कौन देगा गारपस लूटियम वर्शन नमर 47 सिग्नल फॉर्ड पार्चुलेशन ओरिजनेटेड फॉली डवलप्ट फॉट्स प्लेसेंटा को पकड़ कर कीचेगा आंसर क्या जाएगा बहुत फॉस्ट एंड सेकेंड तो फॉली डवलप्लेसेंटा सोरी फॉली डवलप्ट एंब्रीयो जो है वो प्लेसे इंटा को पकड़ क्या करेगा स्ट्रेच करेगा स्ट्रेच होने से फस्ट फोटल इजेक्शन डिफ्लेक्स स्टार्ट होगा aí क्योंकि उससे ही oxidoxin का secretion शुरू होगा तो इसका अंसर आजाएगा third both first and second 48 the milk produced during the initial few days of the lactation known as a colostrum खीस बोला जाता है इसमें rich amount of antibodies होती है मैंली आई जी ए तो 48 गांसर आजाएगा second 49 column match करने में heart formation कब हो जाएगा after one month of the pregnancy development of the limbs जो limbs है उनका development second month के आसपास first movement fifth month में eyelids end of the second trimester तो question number जो 49 है इसका हमारा जो answer है वो बैट रहा है first में C second में A third के अंदर B और fourth में D fourth option question number 50 the probable reason for the increase the human population जन संक्या पढ़ने का संभावित कारण क्या है वहिया rapid decline in death rate बिल्कुल मृत्यदर में क्या हो रही है गिरावट MMR mother mortality rate में भी क्या हो रही है कमी सही decline in IMR infant mortality rate बिल्कुल सही उसमें भी कमी हो रही है increase reproducible age people बिल्कुल वो परसन जो कि जननायू वाले हैं उनकी संक्या लगतार बढ़ रही है तो इसमें आप का आज आएगा कि A B C D third option question number 50 मैं आएगा third option question number 51 which of the following statement और करेक्ट करेक्ट स्टेट्मेंट को चूज करना है में sperm हैड कंटेंड dna एक्रोसों मिल्कुल सही है all this about approximately मीट्र कोंट्र यूज मैडल पिस इसमें वह फ्रीमों 스टे बढ़ प्रॉपेल्स it a long it's way बिलकुल उसकी तरफatar बेंस्ती है बन्स कि ःजकुलेशियन वंस इजगुलेटेड्स पर्म और वियेबल और नॉर्मली और अबल टो फटलाइस एकंडरी उसाइट अप टू फाइव डेज यह गलत है वाई फाइव डेज नहीं 24 ओर्स तक फिमेल जैंटाइल पात के अंदर जो है वो सर्वाइव कर पाता है वह तो फस्ट ऑप्शन डी बीसी कहां दे रखा है थार्ड ऑप्शन है नेक्स्ट है को सब्सक्राइब टू एक्स्ट्रूजन और फस्ट पॉलर बोड़ी फ्रॉम उसाइट अकर फस्ट पॉलर बोड़ी कब निकलती है बहिया बिफॉर ओलेशन यह निकलेगी क्योंकि जब ओलेशन हो रहा होता है उस के फॉर्मेशन के टाइम ही लगबग वो क्या हो जाती है डिसपेर हो जाती है या फिर वो नहीं रहती है आंसर क्या जाएगा इसका फिफ्टी टू का फस्ट बिफॉर ओलेशन अंडौत सल्क से पहले निकलती है इबसे नोबर फुटी ट्री ताइब क्षिन नुंपर फिफ्टी त्री ₹ देटी तु दिफरेंस बिट्वेशन स्पर में वियरिशेशन में अंतर 75 झीक इंस परमीशन स्परमेटोब्ग आया और सथ ब्म्स अय रिलीज्स इस परमेशन के धिया इसमा इस इस फर्मियेशन स्पर्म इन्स फर्म रिलीज इंटो वह इन्स फर्मियेशन स्पर्म स्क्रिछ निखा से मुख्थ होता है जब में शुक्राणू योनी में मुप्त होता है तो क्वेश्ट नमबर 53 के लिए मरांसरा जाएगा थार्ड प्रियर नेक्स्ट क्वेश्ट नमबर 55 54 सोरी वापस हमें कोलम मैंचिंग करनी है साइट ओफ इंप्लांटेशन यूट्रस होगा बर्थ के नाल वेजाइन और सर्विक्स प्रोजस्टरों सिक्रेशन करता है कार्पस लुटियम साइट ओफ एडलाइजेशन फेलपेंड ट्यू ए में फॉर्थ वी में थर्ड सी में सेकेंड और दी में फॉस्ट ऑप्शन आजाएगा मारा फॉर्थ फॉर्थ नमर फिफ्टी फॉर के लिए हिं नेख्स्ट ए में सोरी तर्ड है अंधर थर्ड अंतर है और बी में फोर्थ outlets एह और सी में सेकेंड है कर्दी में फ्रस्ट है सोरी हमारांसर आएगा फस्ट ए में थर्ड लिख रखाना हम नहीं रहा है तो फिफ्टीफूर के लिए हमारांसर आजाएगा फस्ट hoki चर्टोली चर्टोली थैल्स हएर फोट इन तैस्ट इस्ट आएगा पर स्थामने फर्स तूब श की लिए फटिप़ गांशर थर्ड 56 which other corrects about the tissue layer of the uterine wall uterine wall uterus की गर्भ वित्ती के उत्तक्स तरगे बारे में सही बताईए external smooth muscle perimetrium middle skeletal muscle myometrium inner glandular endometrium तो inner वाले जो होती है वो glandular होती है first or second हमारा क्या है गलत तो question number 56 का answer आजाएगा third की सबसे अन्तैस्तर वो क्या होता है ग्रंथील और उसे क्या उकुला जाता है endometrium menstrual cycle के दौरान इसी layer के अंदर cyclic change या चक्रिय परिवर्थन्स आते हैं क्वेशन नम्र 57 औरल कॉंट्रा सेप्टी वर्क बाय मुख्य गरभ निरुद्धक कार्य गरता है इन है इन हैबिटिंग FSH एंड लेच ब्लोकेज ओफ दी फैलोपेंट ट्यूब डिस्ट्रप्टिंग दी प्लास्मा मेंब्रेन ओफ दी स्पर्म इरिटेशन दी एंडोमेट्रियल लाइनिंग इसमें आंसर आ जाएगा फर्स्ट ही यह इन ही बीट करेगा किसको FSH और यूज किया जाता है एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोण कॉंबिनेशन या फिर प्रोजेस्ट्रोण को और उसका हाई लेवल रहेगा तो इटी फीडबेक देगा किसके लिए एफसेच लेज के लिए तो इनिविट करेगा किसको FSH और लच को तो विप्टी सेवन कांसर आजाएगा मारा फस्ट कि नेक्स पर्टे नमबर 58 कि तरफ इप्रोसेस्स इन बिच सपर मेटेट लो जाता है Сपर मीयों जैनेसिइस तो फिफ्टीएट गांस राजाएगा मारा सेकिंड्स पर मियोजैनेसिस नेक्स बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 59 की तरफ डाइफ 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 रोम और दे कोंट्रसेप्ट डिवाइज उस्ट वाइफ फिमेल मादा में डाइफ रोम गरब नोदक युक्ति है सही विकलब कर सुनाव करो दे आर इंट्रडूस इंटू दा यूट्रस यूट्र दा सर्विकल रिजन बिल्कुल सही है सेकंड वाला ये ग्रिवा शेत्र को डखने के काम में आया करती है नेक्स्ट है दे एक्ट एज फिजिकल बेरियर फॉर स्पर्म एंट्री बिल्कुल स्पर्म की एंट्री का भोतिक रोध है उसे अंदर एंटर करने से रोकती है दे एक एस पर मिटी सीडल एजेंट नहीं मारने वाला सुक्राणों को मारने वाला कारक नहीं आई यह तो हमारे पास भी और सी सही है आंसरा जाएगा फस्ट फिफ्टी नाइन का कोशन नमबर सिक्स्टी टर्मिनल मेथर्ड ऑफ दे कोंट्रसेप्टिव इन दा फिमेल इस एक स्थाई विधी पर्मानेंट मेथर्ड की बात कर रहा है यह कौन सा है इंट्राइट्राइन या फे ट्यूबक्तोमी फेलोपेंट ट्यूब को काट कर बान दिया जाए कट आँसर आएगा फॉर्थ सेकेंड सेमनी फेरस ट्यूबूल क्योंकि इसके पास सिंगल ओपनिंग थी यह ब्लाइंड शेक कैवेटी है यह ब्लाइंड शेक ट्यूब है नेक्स्ट क्वेश्चन नमबर 62 पर आते हैं विचो दो करेक्स्ट अबाउट थी लेर्स ड्यूरिंग दी अंब्रियोनिक डवलप्मेंड तीन जर्मिनल लेर्स बनती हैं आउटर मोस्ट अक्टो मीजो मिडल होती है इनर होती है एंडो इनीशल एक्टोडर्म मीजोडर्म फो इनीशली मीजो एंडो गलत सेकिंड भी इनीशली एंडो मीजो फॉर्मड एक्टो नहीं इनीशली एक्टो एंडो फॉर्म बिलकुल पहले एक्टो फिर एंडो मीजोडर्म सून अपियर बिट्विन दैम बिलकुल मीजोडर्म उन दोनों के बीच में अपियर होती है बीच में उनका formation होता है तो एक्टो एंडो पहले वनी बीच में कौन सी आई मीजो आंसर क्या जाएगा फॉर्थ इनीशिली अरम में बाहिये तुच्छा मध्य जरह सतर के बीच में प्रकट होता है बाहिये और अन्तय के के बीच एक्टो और एंडो के बीच में आता है मीजो और तो अप्शन है कि क्वेश्चन नंबर 63 कि आप्टर इंप्लांटेशन फिंगर लाइफ प्रोजेक्शन अंतर ओपन के बाद अंगुली के समांद प्रभद निकलते हैं चीक है इनरसल मास नहीं ट्रॉफबलास्ट और उन्हें बोलते हैं के रोनेक विलाई फर्स्ट स्वरिनी सेकेंड ऑप्शन पोस्ट को रखके उपर के रोनेक विलाई का बनना यहीं होती है जो इंप्लांटेशन के टाइम पर फिंगर लाइक प्रोसेस का क्या होता है फॉर्मेशन 63 का जाएगा सेकेंड इसन नंबर 64 इंटर डिजिटेशन अकर इन विच ओव दा फॉलोइंग वो इंटर डिजिटेशन उसी की बात कर रहा है के रोनेक विलाई की यह रही के रोनेक विलाई बिट्विं गरुनिक विलाई ऑफ दे ट्रोफ़ लाइड ट्रोफबलास नहीं बिट्विन यून टिशू एंट कर रोनेक विलाई 64 में थर्ड आंसर जो है यह मिल्कुल सही है कि इंटर डिजिटेशन किसके बीच में होता है यह रहा यूट्रस तो यूट्राइन के टिशू यहां पर प्रजेंट होंगे यूट्राइन के टिशू इस एरिया में और यह है आपकी केरोनेक विलाई जो प्रजेंट है बनते हैं फिंगर लाइक प्रोसेस इन दोनों के बीच में इंटर डिजिटेशन या अंत्रा गुलिसन का है पाया जाता है तो क्वेश्चन नंबर सिक्स्टी वर्गांसर थर्ड करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स्टी फाइव की तरफ विच फॉलॉइंग इस नोड़ दा फंक्शन और प्लेसेंटा प्लेसेंटा का काम कौन सा नहीं है कि सिक्रेशन ओव ऑक्सिटोक्सीन एड़ थी प्लेट जन सी कभी भी प्लेसेंटा ओक्सिटोक्सिन का सिक्रेशन नहीं करतें यह करती है पोस्टीर प्यूट्री ग्लेंड तो फस्ट ऑप्शन दौव गलत है यह भी है है सिक्रेशन ओफ एच्सव्टी एल ह manifest नक्तोज सही है यूमन के रिटरम्हेंग सही है और 66 विच दुफ फॉलविंग ग्रूप ओफ आर्मोन सपोर्ट इफटल ग्रोथ मेटाबोलिक चेंज मदर मेंटेन दे प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी ये टाइम पर कौन-कौन से आर्मोन का लेवल अप होता है और क्यों होता है ताकि प्रेगनेंसी मेंटेन रह सके और जो डावल प्रो लेक्टिन विल्कुल मदर के ब्लेड में बढ़ जाते हैं तो कोश्चन नमबर 66 का अंसर आजाएगा सेकेंड लेक्स्ट कोश्चन नमबर 67 स्टेम सेल्स आर प्रेजेंट इन इनर सेल मास्ट ट्रोफोब्लास एक्स्ट्रा इनर सेल मास्ट के अंदर इसी से आगे जाकर एंब्रियो का क्या होता है डवलप्मेंट 67 का अंसर आजाएगा फस्ट इसके लिए पहले भी हमने डिस्केशन किया था कि फुली डवलप्मेंब्रियो ने प्लेसेंटा को पकड़ के स्ट्रेच किया स्ट्रेच करते ही जो यूट्राइन मसल्स थी उनमें माइल्ड को ट्रेक्शन हुआ और उस माइल्ड को ट्रेक्शन कारण एक निउरल रिफ्लेक्श निकला डैट नॉन एज फस्ट फोटल इजेक्शन रिफ्लेक्श फियर उसकी वज़े से ऑक्सी दॉक्सिंगा सिक्रेशन हुआ था ऑप्शन पढ़ते हैं फुली डवलप्मे को ट्रेक्शन रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्श रिफ्लेक्श की वज़े से जो ऑक्सी टॉक्सी ने उसका सिक्रेशन गया होता है स्टार्ट 69 which of the following contraceptive methods do involve a role of hormone कौन से ऐसे गरब निरोदक युक्तिया है या विदिया है जिसमें हार्मोन का यूज होता है कोपर टी वह तो कोपर रिलीज करती है नहीं आ सकता को पड़ी नहीं आएगा कि डूसरा पिल्स कि इंप्लांट्स के इंदर एस्टोजन प्रोजिसीन इंप्लांट्स में एक्टेशन रिवरुचित खाले तो हर्मॉन है तो आपशन प्रोजिस्ट आएगा सेकेंड को जिआने नमबर सेवेंटे कोलम मैच करना हैnh सेक्श्छल transmitted disease और उसके बारे में बता रखा है कि उसके एजेंट्स कौन कौन से हैं ठीक है सबसे पहले ट्रीपी निमा के अगर बात की जाए तो हमारे पास में हैं ट्रीपी निमा के लिए यहां पर दे रखा है सिफेलिस बिलकुल बैक्टिरिया है युमन पेपिलमेन वारस वार्ट्स हुमन अमुन देफिशेंशी एड्स निसेरिया गौनेरिया फिर्स्ट में ए सेकेंड में बी थर्ड में दी और फॉर्ट में सी फिर्स्ट ऑप्शन को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करते हैं बिलकुल सही है अगर जाग रुकता होगी अवेर्नेस होगी तो इन्फ्लैंट मोटलिटी रेट मदर मोटलिटी रेट दोनों में कमी आएगी इंक्रीज नंबर ओव मेडिकल एसिस्टेट डिवाइज बिलकुल चिकिछे साहिता अगर सही है तो दोनों की डेथ रेट में कमी आएगी बैतर प्रसोत्तर देखपाल बैटर पोस्ट नेटल के बिलकुल सही है सारे के सारे ओप्शन सही है इसकी वज़े से आई एम आर इन्फ्लैंट मोटलिटी रेट ममर मदर मोटलिटी रेट को डिक्रीज किया जा सकता है सेवेंटीवन मांस राएगा फॉर्थ 72 इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा मैं इस ओप्शन को ओवलेशन का टाइम क्या था फॉर्टीन्थ डे यह कह रहा है फॉर्ट डे बिफॉर यानि टैंथ डे फॉर्ट बाद यानि एटीन्थ डे और अकोर्डिंग टू एंसीर्टी टैन्टू सेवेंटीन डे जो था इसमें अगर कोईटस को ओड़ किया जाए तो वहां प्रेग के बराबर है जाते हैं तो मेरा थार्ड ऑप्शन है वो बिलकुल करेक्ट है सेटीटू मैंसर आएगा थार्ड 73 in which of the following method of contraceptive the chance of conception is more periodic abstinence contraceptive pills intrauterine device sterilization इन तीनों में chances ना के बराबर हैं लेकिन नेचुरल जो methods है यह एंसियाटी का statement है कि natural method में conceive होने के chances है मना नहीं किया जा सकता तो यहां पूछ रहा है कि कौन सी में गरबदार्ण की संभावना है है तो चारों में नहीं लेकिन फिर भी इन चारों में चूज करना पड़े तो हम natural methods को यूज करेंगे इसलिए हमारा option क्या आएगा फरस्ट 74 दा हर्मों रिलीजिंग इओ इस LNG 20 और प्रोजस्टा सर्ट थर्ड ऑप्शन आएगा मारा सिधाई 75 इन विच्छ फॉलिंग में तो फॉलिंग लेकिन और इंप्लानेशन और इंप्लानेशन दोनों क्या करती है इनिबिट करती है नेक्स्ट, question number 76, in which of the following method of assisted reproductive technique, ART, in vitro fertilization take place, in vitro यानि बोड़ी के बाहर fertilization करवाना है, test tube baby program and ZIFT, इसमें gamit आ गया भया, इसलिए नहीं लेंगे first को, ZIFT artificial insemination आ गया, इसलिए इसको नहीं लेंगे, ZIFT GIFT आ गया, इसलिए इसको नहीं लेंगे, test tube baby program and ICSI, बिल्कुल सही है मारा, intra-cytoplasmic sperm insemination, in vitro की टेक्निक है, और test tube baby भी in vitro की ही टेक्निक है, जहां fertilization body के बाहर lab में करवाया जाता है, तो 76 cancer आएगा, 4, नेक्स बढ़ते हैं, question number 77 की तरफ, correct sequence बताना है, sperm का, reproductive system के अंदर, ठीक है, testis से, epidemis, वसा, inferentia, वसा, differentia, गलत है, पहला, testis epidemis, वसा, inferentia, बाद में आ रही है, गलत है, बिल्कुल 3rd option, बिल्कुल सही है, शुक्र जर्न लिकाए, रशन जालक, शुक्र वाहिकाए, अदीव रशन, शुक्र वाहक, स्क्लन लिका, मुत्र मार्ग और मुत्राश्य, मुक्ष, तो 77 के अंदर मारा अंसरा जाएगा, 3rd, 78, first, meiotic division occurred during the oogenesis in, पहला, अर्द सुत्री विभाजन, meiotic division किसमें होता है, 78, ओवेरी में, सिलोम में, at the time of fusion या फिलोपेन ट्यूब आफ्टर ओवलेशन आंसर क्या जाएगा, 78 का, first, ओवेरी में ही होता है, first, meiosis, अर्शुत्री वाजन, second, कहां होता है, फिलोपेन ट्यूब में, इसलिए, first answer, 79, in human being, at the end of 12 week, first trimester, the pregnancy following is observed in foetus, 12 week, पहली तिमाई कम्प्लीट हो चुके है, तीन महिने कम्प्लीट, लगबग सारे ओर्गन सिस्टम इंक्लूदिंग आपके रिप्रोड़क्टिव ओर्गन बन चुके हैं, आइलेट्स गलत, मेजर ओर्गन सिस्टम आर फॉर्म्ड बिल्कुल सही है, तो 79 का अंसरा जाएगा हमारा second, next question number 80, select the corruption of group of haploid cell, in the following, haploid cell chromosome number 23 होना चाहिए, primary site, secondary sites, spermatoid इसका haploid नहीं है, next, 80 के अंदर अगला है, secondary spermatocyte बिल्कुल haploid है, first polar body haploid है, ovum भी क्या है, haploid, आंसर क्या जाएगा, second, 81, choose the correct sequence of various phase of a typical menstrual cycle, menstrual cycle की सही phase का direction हमें देना है, आर्दर चक्र की विभिन ब्रावस्ताओं की बारे में बताना है, menstrual phase, follicular, secretory, ovulatory, गलत, ovulatory, गलत, menstrual, सही, follicular, दूसरी, ovulation और फिर secretory, option क्या जाएगा, third, आर्दर प्रावस्ता, पुट्टिके प्रावस्ता, अंडोच सर्ग और स्त्रावी प्रावस्ता, तो 81 का अंजर, third, 82, during pregnancy, the level of thyroxine hormone increase होता है, और वो भी mother के blood में, increase है और वो भी mother के blood में, क्यों ताकि foital growth को proper और pregnancy को proper maintain किया जा सके, 82 मैंजर आजाएगा, first, next, question number 83, column matching करना है, hypothalamus, GNRH, gonadodropin releasing hormone, placenta, human chronic gonadodropin, HCG, carpus luteum progesterone, landing cell, androgen, question number 83 में बात की जाएए, तो first में B, second में A, third में D, और fourth में C, first option बेठता है मारा, 83 का अंचर रहेगा, first, next, 84, the first movement of the fetus, and the appearance of hair on head, are usually observed during which month, पहली पहली गती शीलता और सिर पर बालों का उगना, ये होता है फिफ्ट मन्थ में, तो 84 का अंचर आजाएगा, first, question number 85, which human male accessory reproductive duct, receive a duct from the seminal vesicle, ये रहा seminal vesicle, ये रही इसकी duct, इसे वहला seminal duct, इस सरा कर कौन जुड़ी, इस से आके जुड़ती है, वसाड डिफ्रेंशिया, clear, इसका अंसर आजाएगा, वसाड डिफ्रेंशिया, 85, ये रही वसाड डिफ्रेंशिया, जो seminal vesicle की seminal, जो duct है, उसके साथ में attach होगी, और बाद में आगे बनाएगी, ejaculatory duct, तो इसके साथ ये जुड़ी थी, आंसर आजाएगा सुक्रवाग, जो कि सुक्राश्यवाईनी के आकर, मिलती है, 85 में third, next, 86, ति प्राइमरी उसाइट, complete second mitotic division, in, कहां पर पूरा गरता है, दूसरा रसुत्री विवाजन, और ये कब पूरा करेगा, जब fertilization हो जाएगा, तब ही अपना रसुत्री विवाजन, second complete करेगा, और वो करेगा, फैलोपेन ट्यूब में, आंसरा जाएगा, second, 86 का, next, question number 87, in human being, ovum sperm contain, ovum के पास में, X chromosome होता है, sperm के पास, X भी हो सकता है, और Y भी हो सकता है, हमारा अंसरा जाएगा, third, question number 87 में, next, बढ़ते हैं, question number 88 की तरफ, correct sequence, release of milk, memory gland से, milk release करने की, तो sequence है, वो सही क्या है, memory tubules, memory duct, lactiferous गलत, memory duct, memory tubules, मेमरी टुब्यूल्स, memory duct, memory ampula, lactiferous duct, बिलकुल सही, answer आजाएगा, third, question number 88 की तरफ, answer है, third, next question number 89, in, mature sperm, in human being, are stored in, mature sperm, कहां जाकर, store होते है, so, minor vesical में, होंगे नहीं, epidemies सही है, ready test is नहीं, ejagulated duct नहीं, तो question number 89, का अंसर आजाएगा, हमारा second, अधीव रेशन में, जाकर क्या होते है, store होते है, next, question number 90, in mutic cell of fruit fly, the number of chromosome, वो cell जो, meiosis के लिए जाएगी, उसे mutic cell बोला, और mutic cell के अंदर, और वो भी किसमें बूच रहा है, fruit fly में, प्रोमोसोम का नंबर कितना होता है, डेपलोइट सेल में, आंसर आजाएगा, fourth, question number 91, in human foetus, develops limbs and digitus, limb or digitus, दोनों कब बने, after one month of the pregnancy, उस ताम तो हर्ट बनता है, मारे पास में, next, अगला है, during the fifth month, गलत, at the end of second trimester, गलत, तीनों गलत है, by the end of the second month, बिलकुल, दूसरे महिने, के लास्ट तक आते आते, हमारे जो, अंगुलियां, और पैर हैं, उनका development, complete हो जाता है, next question number 92, हमें एक कोलम मैच करना है, clitoris, graphene follicle, या external genital, ठीक है, एंट्रम, एंट्रम, graphene follicle ले सकते हैं, trophoblast, blastocyst, acrosome, हम ले सकते हैं, sperm, तो question number 92 में, first में A, second में C, और third में B, और fourth में D, हमारा third option जो है, वो clear, appropriate है, तो इस बांसर आएगा, third question number 92 में, next question number 93, which of the following, disposal, disposable barrier, used as, contraceptive for preventing, physical mating as sperm, and over, एक बार में ही प्रियोग करने वाला, वो है सिर्फ और सिर्फ कॉंडम्स, क्योंकि डाइफ्रॉम और, cervical cap को, reuse किया जा सकता है, लेकिन कॉंडॉम सिंगल यूजड होता है, disposable होता है, answer आएगा third, 94, इन वसक्तोमी, small part of which male, वसा, डिफ्रेंशिया का, एक पार्ट काटा, शुक्र वहा का, और उसे बान दिया, तो 94 मांस राएगा मारा third, next question number 95, choose the correct option for the MTP, medical terminating pregnancy, MTP आजनरी अट्वाइज, during first trimester, बिल्कुल सही है, MTP are used as a contraceptive method, contraceptive method के लिए, use as such, हम लोग करते नहीं है, गलत है, MTP always surgical, जरुरी नहीं है, कि हमेशा ही surgical हो, यह possible, मतलब compulsory नहीं है, MTP required, assisted qualified medical person, बिल्कुल सही है, तो A और D सही है, B और C पूरी तरह सही, नहीं है, 95 का अंसर आजाएगा, 3rd, नेक्स्ट मूव करते हैं, question number 96 पर, according to medical termination of the pregnancy MTP, 2017, a pregnancy of 16 week, may be terminated, must be opinion of, बहुत अच्छा question नहीं है, बिल्कुल NCRT based, यह मैं उन बच्चों के लिए कहना चाहूंगा, जो बच्चे सिर्फ NCRT, के जो man page पर लिखा होता है, वो ही पढ़ रहे हैं, उस page के side में भी, red color की strip के अंदर, छोटे-छोटे latest के अंदर, statement लिखे होते हैं, अगर वो statement आप पढ़ोगे, तो ही एक question का answer होगा, complete NCRT से है, बता देता हूँ, reproductive health में जो second number का page है, उसमें strip है, yellow color की, उसमें लिख रखा है इसके बारे में, कि 16 week का अगर, embryo है या foetus है, तो उसको MTP के अठाना है, तो किसकी रहे जुर्री है, उसके लिए हमें two registered, दो पंजीकरत सिकिस्कों की रहे जुर्री है, बता दिया, कहां लिखा हूँ है NCRT के अंदर, एक बार चेक कर लेना आप, answer आएगा इसका, first 96 का, 97, which of the following is note regarding वसक्तोमी, वसक्तोमी के लिए क्या नहीं है, वसा डिफ्रेंशिया कट टाइस सही है, नो स्पर्म अकरेंड सीमन सही है, नो स्पर्म अकरेंड दा, एपिटी डायमिस ये गलत है भई, तो इसका answer आजाएगा third, एपिटी डायमिस में तो स्पर्म रहेगा, हमने काटा किसको है, वसा डिफ्रेंशिया को, वसा डिफ्रेंशिया उसे आगे, एपिटी डायमिस में तो है, तो ये सही नहीं है statement, थर्ड वाला, इन विट्रो फेटलाइज़़जिशन, एम्ब्रियो ट्रांसपर, अप्टू एट बलास्टोमिर, आठ बलास्टोमिर तक का फेलोपियन ट्यूब, नैंटी एट में अंसर आजाएगा, थर्ड, नेक्स्ट, नैंटी नैन टैस्ट्यूब बेबी के लिए रैफर किया गया है, इन विट्रो फेटलाइज़़जिशन, एम्ब्रियो ट्रांसपर ठीक है, अंसर क्या जाएगा, नैंटी नैन का फॉस्ट, नैंटी नैन का अंसर हमारे पास, फॉस्ट, लास्ट क्वेस्टन, वट इस फोल्स पोर जी आफ्टी, गैमिट, इंट्रा फेलोपियन ट्रांसपर के बारें पूच रहा है, जाइगोट गलत है, फेलोपियन ट्रांसपर इंट्रांसपर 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 इंट् गलत है आंसर है ए और डी थर्ड तो तो यह मारे पेपर का सोलीशन था यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हैल्थ आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा तो बेस्ट ओव लख आपके बच्चे वे जितने भी एक्जाम हैं बायो केम डीटियस के यह उस आपके सब्सक्राइब दिश्चंट मच्ट सिक्स्टीन्द 25 में से 16 पेपर अपन सौल करने जा रहे हैं तो वन बाइव अपन कौश्चन के एक सोल करते हैं चलो तो फ़िट्स्ट क्वेस्टन है अपन पढ़ता है इसको समझते है पेले दे मेगनेटिक मोमेंट ओफ ट्रां दो और आपको निकालना है इसका electronic विन्यास क्या होगा देख अपने पास जब भी magnetic moment होता है magnetic moment दे रखा होता है तो इसकी साहता से चुम्ब क्यागून की साहता से हम और युक्मित electron unpaid electrons calculate कर सकते हैं तो similarly यहां पर जो magnetic moment दे रखा है magnetic moment का formula क्या होता है root में n into n plus 2 बोहर magnet हो यह magnetic moment का formula होता है और इसकी वैल्यू कितिन दे रखी है 6.92 लेकिन इस टाइप कर जब भी question करने इसमें सिंपल सी ट्रिक है वो काम मिले तो जारा अच्छा है कि यह आप यह जहां यह यह अन पेड लेक्ट्रोन पहले calculate करोगे फिर लेक्ट्रोन एक configuration पर जाओगे तो इसमें क्वार्डिक बनेगे इस विगास समेकर्ण को हल करने से अच्छा है इस ट्रिक को काम मिले एक ट्रिक सिखा ही जाती क्लास में ट्रिक क्या है जब अन पेड लेक्ट्रोन और युगमित लेक्ट्र अन पेड़ लेक्ट्रोन एक है तो इसका जो magnetic moment आता है जो magnetic moment चुंब की आगोर्ण 1.something आएगा एक ट्रिक है इसे काम बहुत आसानी सोजाता है इसका magnetic moment 1.20 जो भी वेल्यू आगे यदि अन पेड़ लेक्ट्रोन दो है इसका का magnetic moment 2 point something value आएगे यदि मैं magnetic moment sorry unpaired electron 3 है तीन आयूगमिद एलेक्ट्रोन है तो इसका magnetic moment 3 point something आएगा तो इस question से आगे चलते रहेंगे तो समस्भाइग होगा आपको यदि अपने बात करें इसमें 6 point something जो भी value दे रखी है तो इससे अपने को idea लगता है कि इसमें इसको बिना सौल की पता कर सकते हैं तो पहला है तू पहला है 3d4 डी के अंदर चार एलेक्ट्रोन हैं तो एक अंदर 4 एकट्रों होते हैं एक अलेक्ट्रों दूसरा इलेक्ट्रों ग्ल सुट के अंदर दो आप हैं इसमें में 3D 5 दी तो डी 5 एक दो तीन चार और पांस तो डी मान पियर है और एक एक सेड़ जा सेखें आपको समझ आये गोब इस ट्रिक नई है अच्छी है है आपको पताया भूर अच्छी वाथ है अधर्वाइस को आप मेंसेन करें अपध्ञन में रखें इंपोलिटेंट्रिक है यह बैटा चलो है नेग्स चलते हैं सेकेंड को रॉबस्थित करना है चुमब की आगूण के आधार पर जो आयन है कि चुमब की आगूण फिर से मैं बोलता हूं चुमब की आगूण का अपने एक फॉर्मुला सीखा अभी ज़स्ट चर्चा किया है चुम्ब क्या गूंड एक सेकंड यह होगा पैंड सेलेक्ट चलो तो चुम्ब क्या गूंड मेगनेटिक मोमेंट का फॉर्मुला क्या है उस यहांड में एंटू एंट फॉर्मात इंटो अब सिंपल सी बात है कि जिस अलिमेंट जिस आयन का उन्पेर एक स्वर्मूंड जादा होंगे उस एलिमेंट औस आयन का मेगनेटिक मोमेंट भी जाद आएगा जिस तत्व यह जिस आयन कं और एलेक्ट्रोनों की संक्राइब के ज्यादा होगी उसमें चुम्ब की आगोण भी ज्यादा ही आएगा तो अपने दो पक्नी के आगोण की वेवस्ता होगी ठीके डियर चलो तो वनडियम है आप वनडियम का configuration लिखेंगे फिर plus 4 मतलब 4 electron निकालने के बाद चर्चा करेंगे तो अब सब को पता है कि Vanadium का configuration क्या होता है Scandium titanium फिर Vanadium तो 4S2 3D हाला कि पहले 3D लिखना चाहिए लेकिन कोई दिखेंगे जिस तरह से लिखते है configuration एक्चुली वैसे लिखा है 4S2 3D किता हो जाएगा Scandium फिर Titanium फिर Vanadium 3D हो जाएगा 3 और Vanadium प्लस 4 है चार electron रिलीज करते है electron हमेशा पहले valence cell से रिलीज होता है electron हमेशा कहां से त्याएगा जाता है जो Antim course होता है Sanyogic course होता है तो इसलिए मैं तुम्हें बोल रहा था इसको अपन 4S पहले लिखने के बजाए पहले 3D लिखते है क्योंकि Antim course जो Sanyogic course है वो 4S है 4 course है तो इससे फोर्थ चैल से अपने लेक्ट्रोन रिमूब करते है अपने टोटल चार एक्रोड रिमूव करिना है तो 2S के लेक्ट्रोन जायेंगे 2S के लेक्ट्रोन गए और 2 जाएंगे फिर D की बार है क्वर दो चले जायेंगे बच्चे का एक configuration में केवल मैं सिर्फ लास्ट वाला configuration लिख रहा हूँ अलाग इससे पहले आर्गन रहा होगा exact configuration तरह से लिखना चाहिए आर्गन 3D 3 & 4S 2 इस तरह से लिखा और जादा सही लगेगा और इस एलेक्ट्रोन जब निकाल दिये जाएंगे रिलीज कर दिये जाएंगे जो इलेक्ट्रोन जैसे त्यागे जाएंगे तो अपन रिलीज करने के बाद क्या लिख देंगे इसको वैनेडियम प्लस 4 का कॉन्फिग्रेशन क्या जाएगा आरगन यहां तक आरगन मतलब इनर्ट गेस आरगन अक्री गेस आरगन तक के सारे लेक्ट्रोन युग मित है और इसमें क्या जाएगा 4S 2 तो 4S 2 के लेक्ट्रोन गए इससे 2 लेक्ट्रोन गए तो बचा गया 3D 3D का एक इलेक्ट्रोन बच जाएगा और 3D 1 का मतलब डी में सिर्फ एक ही अई युग मित इलेक्ट्रोन बचा एक अंपेड़ लेक्ट्रोन तो नंमबर और अफ़ उनपेड़ लेक्ट्रोन इसमें कित्ते हो जाएगा 1 नेक्स्ट बात करते हैं MN प्लस 4 तो पहले MN और इसका बात प्लस 4 करेंगे तो डारेक्ट में इसका लिख रहा हूँ MN प्लस 4 वैसे MN का क्या होता 3D 5 होता और 4S2 होता गिदी MN किस डारेक्ट में इन आयन के लिख रहा हूँ तो 3D 5 होता और 4S2 होता चार electron निकालने हैं, तो organ 4 electron निकालने के बाद configuration पहले 2s के जाएंगे, और d के 5 में से फिर 2 जाएंगे, तो 3d 5 में से 2 गे, तो 3 बच जाएंगे, और 4s क्या हो जाएगा, 0s के अंदर को electron नहीं बचेगा, मतलब mn प्लस 4 का configuration क्या जाएगा, 3d 3 and 4s 0, 4 electron निकलने एक बार, ठी लिखते हैं, 3d के, यहां पर मैं unpaid electron लिख रहा हूँ, ठीक है, उसके बार next configuration है, fe plus 3, वैसे fe का खुद का configuration क्या होता है, आरगन 3d 6 होता है, और 4s 2 होता है, लेकिन इसमें से 2 electron त्यागने, अच्छा, fe plus 3 है, sorry, मैंने fe plus 2 लिख दिया, fe plus 3 करते है, fe plus 3 है, sorry, fe plus 3 है, और fe plus 3 है, और fe plus 3 से कितने electron निकाले गए है, 3 electron fe से निकालने है, तो 2 electron तो यह निकल जाएंगे, दो electron यह गए है, और एक electron यहां से जाएगा, तो d बच जाएगा 5, d किता जाएगा 5, और s किता जाएगा 0, s किता जाएगा 0, ठीक है, d अरो, d5 को देखते है, d5 है 5, यह गविट एलेक्टरों होंगे 5 होंगे 5 हो पांचों, यह ने ही 5 हो पांचों, और s के अंदर कोई उलेक्टरों ही नहीं, क्योंकि 4s 0 हो चुका है, तो इसमें कुल आईगमिट ईलेक्टरों कि सहंग यह, कितने हो चुकि है? 5, इसमेल एक और जैसे यह निकल प्लस टू लिखेंगे तो अपने पता है कि 4S के लेक्टोन निकल जाएंगे और जैसी 4S के लेक्टोन निकलेंगे तो 4S क्या हो जाएगा जीरो तो अब डी एट कॉन्फिकरेशन बचा है 3D8 तो 3D8 का विन्यास लिखते हैं तो 3D8 में एक दो 3 4 5 6 7 और 8 . बचे इसने जिसमें सबसे जाद ऐस बमर्स प्र forced नमबर पर वैंडीकन का दे kya थर्ड नंबर पे F एक देर रख है फॉर्थ नंबर पे तो सबसे ज़धा प्पर्ड एक तो सबसे ज़ारा जाला मेग्नेट्रिक मोमेड रखे गा उसके बाद मैं सबसे सेकिंड नमबर पर आजाएगा MN, क्योंकि इसमें तीन उन्पेड लेक्ट्रोन है, तो सबसे लास्ट रेंग पे कोन आएगा, फर्स्ट वाला क्योंकि इसमें सिर्फ एक उन्पेड लेक्ट्रोन है, तो यही ओर्डर की बात के लिए किसके साथ मैच करता है, तो 3, 2, 4, and first, second answer will be correct, चोथ जो second answer है विल्कुल सही होगा, इसी order में रखे हुए है, ठीके डियर, तो यह second question का answer क्या आगया है, second, चलो, next बात करते हैं, third question की ओर, which of the iron will give colorless aqueous solution, निम में से कौन सा रंग हीन आइन देगा, रंग हीन जली विलीन देगा, कौन सा रंग हीन, जली विलीन, मतलब जिसका color नहीं होना चाहिए, एक तरह से अपने को iron select करना है, simple सी बात है कि जिस जिस अपने को deep block में सिखाया जाता है, एक second अब थोड़ी habit नहीं है, पहले अपन select करते हैं, ठीक है dear, तो अपन बात करते हैं, deep block पन सीखते हैं, कि जिस जिस iron का configuration, deep block को पन सीखते हैं, जिसका d0 configuration है, उसमें color नहीं आता, और जिसमें d10 configuration है, उसमें भी color नहीं आता, कारण किया है, d0 configuration, जो deep block में जो ions है, जो एक्वस ions है, उनका जो color explain करते हैं अपन लोग, उसमें बोलते हैं, dd transition, जो dd संकर्मन होता है, और dd संकर्मन क्यों होता है, क्योंकि जो कक्षक होते हैं, d, वो संब्रंस होते हैं, वो विपार्टित हो जाते हैं, जहा जहाँ d10 configuration है, सारे electron paired होते हैं, तो उस case में transition नहीं होता, और जहाँ d0 configuration है, वहाँ पे भी d electron ही नहीं है, तो वहाँ पे भी color observe नहीं होता, तो हमें mainly क्या select करना है, d0 या फिर d10 configuration को, चेक करते हैं, nickel plus 2 d8 configuration, fe plus 2 d6 configuration, cu plus 2 d9 configuration, but cu plus is d10 configuration, cu plus is d10 configuration, आप सबको पता है, copper का exceptional case होता है, configuration में, जहाँ पर argon 3d10 होता है, and 4s1 हो अगरता है, तो 4s1 एक electron release कर दिया, copper से, तो argon, यह copper का configuration लिखता था, आप मैं copper plus 1 का लिख रहा हूं, तो यह electron 4s0, तो dk10 electron होने के कारण, इस सारे paired है, electron transition नहीं होगा, तो इसका कोई color नहीं आने व आती है, तो cu plus will be colorless, okay, डियर, चलो, तो third का answer होता है, food, next चलते हैं, fourth question की तरफ, और fourth question को पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, fourth question, fourth question, in which of the following pair of iron colored in aqueous solution, इस बार पुछा गया है, कि कौन सा iron रंगीन होगा, colored, रंगीन नहीं, रंगीन, तो कौन सा iron, colored होगा, तो simple सा है, आप ऐसे justify का सकता है, कि इसमें d1 से लेकर, d9 तक कोई भी configuration आएगा, तो colored आएगा, ठीक है, इस scandium plus 3 पहले ये चेकर, दोनों colored होने चाहिए, तो मैं कोई एक option भी colorless हो जाता है, तो इसको मैं discard कर दूँगा, तो scandium आपको बता है, d0 configuration, scandium plus 3, d0 configuration रखता है, तो colorless होगा, जबके हमें पुछागा, colored, next बात करते हैं, तो इसमें अपने color पुछागा, एक colorless होता है, अभी कोई cu plus 2 की चर्चा की थी, sorry, cu plus 1 की चर्चा की थी, वो colorless होता है, रंग हीन होता है, फिर बात करते हैं, nickel plus 20, titanium plus 3, तो इन दोनों में अपन देख सकते हैं, कि d0 configuration नहीं होता है, ना d10 होता है, यदि बात करो nickel की, तो nickel में क्या होता है, d8 configuration अभी थोड़ी देर पले अपने चर्चा की थी, 3d8 configuration आता है, unpaid electron इसमें है, dd splitting होगी, dd transition होगा, dd संक्रमन होगा, इस वज़े से color भी observe होगा अपने को, ठीके दियर, अब बात करते हैं, titanium, तो इसमें बाता है, scandium, titanium, अब titanium जो है, उसका configuration क्या होता है, पहले तो होता है, 3d4s2 and 3d2, और titanium plus 3 है, तो 3d1 configuration आ जाएगा, argon 3 3d1, और क्योंकि इसके अंदर ये compared electron है, इसमें भी color होगा, तो आप का answer जाता है, 3rd, 4th question का answer जाता है, 3rd, चलो dear, next होते हैं, उमिद कर रो, आपको समझ महारा आगा, उच्छे से, चलो, next है, 5th question, ये पूछ रहे हैं, the lengthenoid's contraction is responsible for the fact that, मतलब जो lengthenoid संकुचन होता है, वो किस तथे के लिए, किस के लिए कारगार है, मतलब वो क्या effect लेके आता है, उसकी चर्चा करते है, वो lengthenoid's contraction होता है, उसका नुक्सान किसको जहनना पड़ता है, आप सब को बता है, किस candy हम होता है, और scandium के नीचे, वह अपन यहीं बात करें, deep block elements की, तो कहां पर इसका effect observe होता है, क्यों यह effect observe होता है, वो पन चर्चा करने हो जा रहे है, ओके dear, scandium, titanium, vanadium, आगे elements सलते रहता है, ठीक है, scandium नीचे, atrium, lengthenum, और actinium, titanium, circonium, and half more, ओके dear, आप लोगों सब को पता है कि जो एफ ब्लॉक elements होते हैं, एफ ब्लॉक के elements होते हैं, सोरी, इस color का कोई use नहीं है, जो lengthenum होता है, अब सब कोता है जो deep block element होते हैं, वो element अपनी application रचते हैं, खुछ इस तरह दे भ्लॉक element, लेंथेनोट के पीछे हैं तभी लेंथेनम के पीछे तभी इनको लेंथेनोट कहा गया है यह सब कहा होते हैं लेंथेनम के पीछे की तरफ होते हैं तभी इनको लेंथेनोट कहा गया है और इनकी रेडियस क्या होती है इनकी रेडियस क्या होती है कम जब इसकी रेडियस कम हो जहाना पड़ता है वह इस हाफ मियम को जहाना पड़ता है वह यह नुकसान किसको जहाना पड़ता है हाफ मियम को ऐसा क्यों देखो लेंथनोड के अंदर जो भी contraction हुआ वह तो लेंथनोड में कमियागी साइज में लेकिन उस साइज का effect कहा पड़ेगा उसके just next element वैसे ही जैसे अपन लोग बात करते हैं transition contraction का तो transition contraction तो होता है लेकिन उसका effect हो गेलियम पर बढ़ता है और गेलियम का जो expected size होता है जो अपनने सोचा था लेंथनम के बाद जो लेंथनोड से उसका effect किसको जिहनदा पड़ता है इस हाफ्मियम को इवन इस वज़े से यह जो जिर्कोनियम एंड हाफ्मियम उनका size almost same हो जाता है इवन इनके size में एक picometer के difference होता है only एक picometer का difference बहुत कम होता है इवन negligible होता है तो अपन जस्टिफाई कर सकते हैं almost इनका size same हो जाता है इवन इस नुक्सान को पूरा यह जो 3D series उसके बाद जो 4D और 5D series है लेंथनम के बाद जो है 4D और 5D का पूरे का size almost क्या हो जाता है same तो हम कह सकते हैं कि इ जिर्कोनी मुराफियम की radius का चैंपनोर पीज़ादकी नहीं जिरकोनी चैंड लगबुक्सामान हो जाती है उसका परवाब दeldको यह वहां पढता है en차 के देखनेंगा मिलता है वैसे he वैसे ही, even length node का जो effect है, जो transition, length node contraction का जो effect हो, काफी दूर तक even 15th group तक देखने को मिलता है, okay dear, 15th group में जैसे आप बात करो, ionization energy है या EAN है, वहीं कहीं न कहीं exception case तो देखने को मिलते हूं, उसका main reason यह होता है, due to length node contraction, ठीके dear, चलो, next आपन बात करते हैं, तो इसका answer किया जाता है, third, जिर को निवर हाफ में की same radius, चलो, next is 6th question, 6th question, बड़ाई simple सा question, question में बोला गया है, कि कोन से oxide will not give metal on heating, मतलब जब उनको heat किया जाता है, तो metal नहीं मिलनी चाहिए, देखो, metal क्यों मिलते हैं, heat करने पर पहले वो चर्चा करते हैं, कि जब भी आप किसी को heat कर रहे हो, किसी metal oxide को, generally, metal oxide बहुत stable होते हैं, oxygen के साथ, क्योंकि metal electron release करना चाता है, oxygen electron को लेना चाता है, बड़ी आई strong bond बनता, ionic type का इन generally, तो इस bond के कारण, बहुत, मतलब strong, जब solid बन जाता है, तो वो oxygen release नहीं करते हैं, heat करने, decompose नहीं होता, लेकिन जो oxides बहुतार रिस्टेबल नहीं होते हैं, कुछ metals है, उनके oxides बहुतार रिस्टेबल नहीं होते हैं, तो इस वज़े से, उनको heat करने पर उनकी oxygen oxygen release हो जाती है, उनमें example क्या दिया जाता है, एक to silver है, उसका, एक Hg है इसका, इनका इन generally oxides को heat करते हैं, तो oxygen easily release हो जाती है, तो जैसे इसको Hg को heat करोगे, गरम करोगे, तो Hg plus half O2 बन जाएगा, इसको heat करोगे, तो 2 Ag plus half O2 बन जाएगा, और जब इसको heat करोगे, तो 2 Hg plus half O O2 बन जाएगा, क्योंकि इनके oxides बहुत जाले stable, नहीं होते हैं, बट जिंक heat करने पर oxygen release नहीं करेगा, और elemental या metal zinc नहीं देगा, तो answer किया जाएगा, इसमें second, six cancer जाता है, second, simple सा concept है यह, जो पन लगया है, कि इस oxide को गरम करने पर ताह तो नहीं मिलेगी, तो जो oxide stable है, जो Most Common Oxidation State of Lentanoid is, Lentanoid की कौन से जब से समान ने oxygen करना जाता है, तो यदि वो plus 2 में है, तो electron release करना चाहते है, और यदि plus 4 में यदि electron gain करना चाहेंगे, मतलब यदि plus 2 में यदि electron त्यागना चाहेंगे, और plus 4 में यदि electron गरन करना चाहेंगे, इसका मतलब, यदि वो plus 2 में यदि electron release करना चाहेंगे, और यदि वो plus 4 में यदि electron लेना चाहेंगे, ताकि plus 3 में अपनी stable oxidation state में, तो इसका मतलब oxidizing agent, oxikarak का काम करेंगे, तो यदि plus 2 है, तो react as reducing agent, और यदि plus 4 में है, तो वो oxidizing agent की तरह काम करेंगे, oxikarak की तरह कारेंगे, ओके डियर, चल है, शलोड़ी है, next, 8th question, in dilute alkaline solution, MnO 4 minus changes to, मतलब तनु छारी मादे, मतलब weak बोल सकते हो, या दूरबल छारी मादे में बोल सकते हो, उसमें, MnO 4 minus किसमें change हो साता है, तो बड़ा simple सा concept है, जिसमें की जो chemical properties, NCR दिम लिखर है कि उसके अंदर ये बता रखा है, बहुर अच state में change हो सकता है, जब oxidizing agent का काम करता है, खुद reduce होगा, even obvious सी बात है, simple सी बात है, कि जब कोई oxygen कारक है, तो सामने वाले को oxygen करेंगा, लेकिन खुद तो अपचाहित होगा, तो जब खुद अपचाहित होता है, इसके अपचाहित रूप क्या-क्या बनते है, एक बनता MnO 4 minus 2 और एक बनता है, MnO 2, इसमें MnO 2 में है, इसमें MnO 4 में है, इसमें MnO 4 में है, इसमें MnO 4 में है, लेकिन वो किसमें होता है, वो चेक कर लेता है, यह होता है, acidic medium में, यह किसमें होता है, acidic medium, strong acidic medium, pH 4 होती है, तो यह अपने को effect देखने को मिलता है, next बात करते है, MnO 4 minus 2 इन जनरल ये basic medium में देखने को अबजर होता है देखने को बिलता है strong basic medium मोलना चीमर को पीएच almost 11 से जारा 11 के एक पले उससे जारा होते तो अपने एक अबजर वेसे होता है next अपने बात कर रहे है तो इसको चारी माध्यम बहुत दुर्बल है तो उसमें आंसर किया जाएगा MnO2 आना चाहिए तो एट्थ question में आंसर आजाएगा MnO2 यदि strong acidic medium दिया होता तो MnO4-2 लेकिन अभी वीक दे रखा है maximum oxidation state on by हाँ इसमें बहुत अच्छा concept लगएगा कि अपन पी ब्लोग में सीखते हैं कि जो हायर element होते हैं अपर element होजए हायर में नहीं बोलना चाहिए अपर वाल element होते हैं वह higher oxidation state में stable होते हैं जबकि bottom वाले होते हैं वह lower oxidation state में इस्टेबल होते हैं bottom वाले mainly last वाले जनरली ठीक है तो इसका कराण अपन बोलते हैं inert pair effect क्योंकि last वाले आगे electron को नहीं भीज़बाते हैं तो उन पर inert pair effect लगता है नीचे वाल bottom वाले elements पे similarly deep block में ज़स्ट इसका reverse होता है क्लियरली लिखा हुआ है कि यह जो दर्सा ही जाती है दिक्तम oxygen वास्ता तो जो element नीचे होते हैं उनकी जो लोबर element जो नीचे element होते हैं डीव लोग जो नीचे वाले तत्त्व होते हैं उनकी उच्छ तम oxygen होते हैं higher oxidation state stable होती है तो उसमें भी उसमें भी जो 8 इजली चला जाता है तो अपने को highest जो है मैंने तो प्लस 7 तक जा रहा है यह प्लस 6 तक जा रहा है यह प्लस 3 तक जा रहा है लेकिन उसमें प्लस 8 तक highest चला जाता है तो maximum 100 करता है ओसमियम तो आंसर जाएगा 9 का first चलो next deal करते है 10th question यह बड़े simple से question है which of the following compound is amphoteric निम्दमेंसे कौन सायोगी उभ्यधर्मी है उभ्यधर्मी का मतलब यह होता है कि जो acid और base दोनों से रियक करता हो उन्हीं दोनों के साथ अभी करिया करें तो उसको अपने बोलते हैं उभ्यधर्मी तो oxide जो उभ्यधर्मी है हालागि इस बात की डिपेंडेंसी है चाहाँ ऑक्साइड चो हाइड्रोक्साइड हो हालागि इन्होंने amphoteric बोला है निचे हाइड प्रकृति में चला जाते हैं अलागि अपने को पता होना चाहिए ओंसी आडिम बढ़े ही क्लियरली रिख रखें क्या ओक्साइड और हाइड्रोक्साइड की इस नेचर के हैं तो क्रोमियम जो है पहला ओप्शन क्लावन च्यार प्लस टो एक्षिकि नेचर खा है जबके सी आ प्लस थ cattle ऋता है उप्यधर्मी होता है आ grants को एं CO3 Dissoled In Aqueous Solution NNO2 यह बहुत अच्छा क्वेक्षिन है जब CO3 CO3 Chromium का 1 Oxide जिसमें Chromium plus 6 Oxygen और जैसे ही Chromium plus 6 Oxygen Equest Solution प्लस 6 Oxygen जो प्लस 6 Oxygen दो आइन फोम करता है एक तो होता है Chromate Iron जब कि दूसरा होता है Dichromate Iron अब ये दोना पस में interconvertible state होती है, मतलब आपस में साम में पर बोल सकते हैं और जो दो forms होती है, एक तो होता है CR2-0-2 और दूसरा होता है CR4-2, इसको बोलते हैं dichromate और इसको बोलते हैं chromatine ये दोनों में chromium plus 6 में है, इसमें भी chromium plus 6 oxygana वस्ता में है और इसमें भी chromium plus 6 oxygana वस्ता में है अब खास बात किया है कि ये एक्चुली जो change होते हैं यदि आप acidic medium करोगे, यदि acidic medium करोगे, तो dichromatine form होगा क्योंकि ये acidic medium stable होता है, यदि acidic medium की तरफ जाओगे तो dichromatine बन जाएगा और यदि basic medium की तरफ जाओगे तो chromatine form हो जाएगा, तो simple सी बात है, इन्होंने नहीं बोला है basic medium की बात की है, तो किसमें convert हो जाएगा, chromatine में तो chromatine CRO4-2, और answer will be first CRO4-2, chromatine में ये convert हो जाएगा, 11th का अशन आजाएगा, first next चलते हैं, 12th question की और 12th question में बोला है the correct formula for permagnic acid, अपन लोग सब पढ़ते हैं कि potassium permagnate है, K-Amino4, ये potassium permagnate का अपन लोगों सबने formula लिखा भी है, काम में भी लिया, इसको formation, इसका पिनिर्मान सब को सीखा है, तो ये जो बनता है, actually ये एक salt है, एक potassium, जो salt है, इसको potassium लवने बोल सकते हैं, जो कि K-O-H permagnic aml के उदास्य निकर्ण से बनता है, और permagnic acid भी MN2O7 से, जब hydrolysis करते हैं, तो उससे बनता है, वालग वो एक्स्ट्रा वात अपने लिए, तो H-Amino4 जो होता है, उसको पर permagnic aml बोलते हैं, तो इसमें H-Amino4 will be correct answer, अपना permagnic aml होगा, ठीके डियर, चलो, नेक्स चलते हैं, 13th के अंदर, 13 बड़ी simple साग्वेस्ट्यन है, केमनो4 act as an oxidizing agent in, बतलब केमनो4 किस medium में बात कर सकते हैं, किस माध्यम में ऑक्सी कारक का तरह कारे करता है, अपने को पता है कि केमनो4 और oxidizing agent जो होता है, वो तीनो medium में, acidic, basic और neutral भी थोड़ी देर पले मैंने चर्चा की थी, इवन मैंने ये भी बताया था कि अब ऑक्सी कारक का कारे कर रहा है तो खुद reduce होगा, oxidizing agent की तरह act कर रहा है तो खुद reduce होगा, तो reduce होगा, कि oxidation state में जाएगा ये अपनने deal कर लिया, वो भी अपनने सीख लिया, तो ये तीनो medium में काम करता है, कोई दिक्कत नहीं है, acidic, medium only नहीं, neutral and alkaline नहीं, neutral, acidic and alkaline all, तीनो medium में oxidizing agent का काम करता है, उड़ा सीन में भी, अमली में भी और छारी में भी काम करता है, ये जे oxidizing and oxygen are की तरह, चलो, next 14, 14 question वड़ाई सीम्पल सा है, question होता, basic character of transition metal, monoxide follows the order, मतला, किस क्रम के according है, उनलोब इनका जो छारी है, जो monoxide है, उनके छारी प्रकृति का क्रम क्या होता, basic nature का order क्या होता, एक simple सा trend लिखाया जाता है, जब अपन लोग periodic table सीखते हैं, या फिर अपन डीब लोग में चर्चा करते हैं, चाहिए डीब लोग element के जो oxides से उनकी बात करें, तो left to right जैसे move करते हैं, तो इन oxides की acidic nature increase होती है, left to right move करने पर इन oxides की acidic nature increase होती है, और basic nature actually decrease होती है, तो simple सा है, यही concern पर अपन लगाएंगे, element कहां present है, और उनके oxides की nature left to right जाने पर अपने को बता है, कि increase होगी और basic nature decrease होगी, तो element इसमें chromium है, और vanadium है, titanium है, और iron है, तो इस तरह का उड़रा आता है, और basic nature की बात कर रहा है, इनके oxides की तो यह उड़रा आजाएगा, तो सबसे जादा बेसिक होजाए, titanium का oxides, उसके बाद vanadium का oxides, उसके बाद chromium का oxides, और इसके बाद F-E, यह basic, जितना जार लेफ्ट में होगा, उतना जार बेसिक नेचर, आपको पता है, यह acid block वाले बहुत जार बेसिक होजाए, जो पी ब्लोग वाले, acidic नेचर क्या होता है, तो titanium वाला, फिर vanadium, फिर chromium, फिर iron, आंसर जाता है, 14 का third, simple सा concept है, बहुत प्यार लो जाएं, चलो, next बात करते हैं, 14, 15 question पे, which is not a transition element, कौन सा संकरमन तब तो नहीं है, तो आपको बता हो, तो deep block elements को पन, transition elements बोलता है, except किसको छोड़ के, zinc, cadmium और HG को, zinc, cadmium और HG को छोड़ दिया जाए, क्योंकि वो transition element की definition है, उसको follow नहीं करता है, उसके definition के according अपन लोग बोलते हैं, उसकी परिवासा के according अपन बनाते हैं, जिसके penalty made cell में, उपानते कोस में, N-1D, completely filled ना हो, जिसमें incomplete बोलना चाहिए मेरे को, इसमें N-1D, जो sub cell है, वो approved हो, उसको अपन क्या बोलेंगे, transition element, हो अपने हैं बता हैं, कि zinc जो होता है, चाहिए उसके stable oxidation state में बाद कर सकते हो, जाहिए उसके ground state में बाद कर सकते हो, zinc neutral या ground state में जब होता है, तब भी D-10 होता है, और अपन ही oxidation state, मेंọं, stable form में होती है, zinc plus 2 तब भी D10 ही होता है, तो इन दोनों case में पने देख सकते हैं कि D12 incomplete नहीं है, fully filled है, जब D incomplete होता है, तो transition बोलते हैं, तो इसका वोली non-transition element होते हैं, zinc cadmium में जित और answer will be third, okay dear, चलो, simple is a question, next 16 question पर आते हैं, 16 question बहुत आसान है, the product of oxidation of I- with MnO4- in alkaline, मतलब छारी हमादिय में जब आपन I- को KmnO4 से oxidize करेंगे, तो क्या product बनेगा, बड़ा अच्छा question है, इसमें बच्चे एक गलती भी करते हैं, बात करते हैं क्या, MnO4- जब भी I- के साथ reaction करता है, उसके react करता है, तो no doubt, खुद अपने को बता है alkaline medium है, और खुद MnO2 या फिर MnO4-2 में जाएगा, वो डेल्यूट है, उसपर depend करता है, पर अपन मेन मुद्दा है, I- किसमें जाएगा basic medium में, तो MnO4- को oxidize करता है, और वो जाता है I2 में, ल विसमानुपातित हो जाते हैं, तो इससे क्या बनता है basic medium है I- and IO3-, मतलब अपना final product जो है, वो IO3-, क्योंकि जिस ratio में बनता है, तो यह वापस reactant के form में आ जाता है, और as a final product बना क्या आ जाता है, IO3-, तो इसका मतलब जब भी I- को आप oxidize करो, यह the acidic medium होता है, तो यह disproportion proportionation साहिद नहीं होता, यह विसमानुपातन साहिद नहीं होता, तो इस case में आपका final product जो रहता, वो I-2 ही रहता, लेकिन basic medium में इसके विसमानुपातन के अपना final product है, वो I-3- रह जाता है, तो अपना answer जो है, वो I-3- रहेगा, first answer, अच्छा question है, चलो, next बात करते है, 17 question पे 17 question भी simple सा है, क्या question है, which of the following species will be the strongest Lewis acid, कौन अच्छा प्रबल Lewis अमल होगा, simple सी बात है, प्रबल Lewis अमल वो होते हैं, या पहले Lewis अमल कोन होते हैं, जो लोन पेर लेते हैं, और जिसकी लोन पेर लेने की tendency, जो लोन पेर accept करते हैं, जो एका कियों लेते हैं, वो Lewis अमल होते हैं, जितनी ज़्यदा प्रबर्ति होगी, वो उतना ही अच्छा किया होगा, Lewis acid होगा, उतना ही प्रबल Lewis अमल होगा, तो आप देख सकते हैं, लेक्तूर लेने की tendency ही नेट्रल है, 1 प्लस 1 है, 1 प्लस 2 ए 1 प्लस 3 है, जितना ज़्यदा ज़्यदा पोजिटिव चार्व जितना ज अधिक टू एन एसी डिफाइड सॉल्यूशन ऑफ के टू सी अर टू से वन में रखा जाये तो क्या फाइनल प्रोडेक्ट बनेगा बहुर अच्छा कोशन एक स्पेसिफिक रिएक्शन जो काफी जगों पर काम में भी आती है डीप लोग में भी आती है उसके लावा एक दो बहुर देखी जाती है यह ह्ट्टू ओटू जो हाइड्रोजन चप्टर पड़ाया था उसमें भी ह्ट्टू टे केमिकल प्रोपरिटीज में रिएक्शन लिखवा ही जाती है दो तीन जगों पर और निव एक दो जगा लिखवा ही जाती है तो ह्ट्टू जब भी के टू स खानध गोंग्सीस सेवंग प्लस है ट्स-टू टू क्योंकि इससे बनने वारा जो मथल बहुत इंपोर्डेंट उपने पूर्स में रेड्रों पर भी इस कमपान को दे रखा है तुसमें क्या बनता है फवाइनल प्रोडेक्ट CRO5 क्या बनता है CRO5 जिसको बोलते हैं butterfly compound बोलते हैं butterfly type इसकी structure होती है जहाँ chromium plus 6 में ही है अभी भी chromium plus 6 में ही है तो अब इसमें देखोगे CR कुछ इस तरह हैं कि इसकी structure होती है butterfly जैसे structure दिखती है आंखे नहीं मन रहीं कि butterfly की है अब ठीक है तो butterfly type की structure दिखे न अब तो कोई दिखती नहीं है अब देखो तो यह जो compound बनता है finally blue color का solution होता है तो यह specific reaction है तो इसमें देर्गाद तो solution turns to green नहीं blue color का बनता है solution turns to yellow नहीं blue color का बनता है a deep blue color का बनता है और compound देख लो CRO5 ही है यह बिलको सही है butterfly compound butterfly compound अबना इस ट्रेक्चर है अपने कोर्स में NCI DIM दे रिखा है सब कुछ इसके बारे में चाहिए कितने oxygen peroxy है कितने chromium की oxidation state किया है और इसके बारे में question बहुत बार आ भी चुका है चलो next deal करते है 18th question तो इसमें आंसर अपना थर्ड जा रहा है चलो next 18th question में चलते है when MnO2 is fused with KOH and KCLO3 a colored compound is formed the product and its color is मतलब जब भी MnO2 को pyrrolucyde बोलते MnO2 को उसको KOH और KCLO3 को पस्तिती में अभीकरत करवाते हैं संगलित करके अभीकरत करवाते हैं तो उस स्थिती में क्या उत्पाद बनेगा और क्या उसका रंग होगा तो अपने को बता है कि जब KMNO4 प्रिपेर किया जाता है जब KMNO4 का निर्मान किया जाता है तो इसमें 2 step में काम होता है क्योंकि MnO2 में Mn जो है pyrrolucyde में Mn plus 4 में है इसको पहले plus 4 से plus 6 में लेकर जाता है और plus 6 से इसको plus 7 में जाते है तो ये 2 step में काम होता है तो पहला जो step होता है plus 4 से plus 6 में ले जाने वालो वो step नोने दिया है तो basically इसमें MnO2 और KOH basic medium की presence में है और वैसे भी मैंना भी थोड़े तेरा में बताए देख 9-2 बनता मेगनेट शहनें तो इस मैंक यॉताइब लाओ फोर मैनिस होता है इसे वापस के ग्रींज औरिंटियू कुलर हो जाता है असलिकी वेंट — आप seiner हुके उसनमें माँंसर फोर न्हींचेल करते हैं जो चुग्ट पना वाद करते हैं 20 वेट्रूहीं एलिमेंट बिलोंग टुद एक्टिनोइट सेरीज अब यह सिंबल्स आएगा दीदे आपको एफ लोग यह बड़ाई सिंबल से हो जाएगा यह नहीं आतो दिक्कत है तो इसमें जो एलिमेंट इस एक्ट्रियम अपने देखते ही हैं एक्ट्रियम डी ब्लोग में है एक्ट्र इसमें तो एते और एक्ट्रियम और अलिमेंट fight MINória और आ Hmm उ यह अंठ्राएगा तो इसमें जो एफ ब्लोक यह किन रखाया है तो फोलोग यह मैं यह कुरियम एगाई सब्सक्राइब का एक संगटक है कोण सा कॉम्पोनेंट वैसे इसका नाम जर्मन सिल्वर क्यों रखा गया यह प्रीविश सेरे के कोशिन में एक दो बार पूछा हुआ है नित पे तो एक्ट में एक्चुली जर्मन शिल्वर के अंदर शिर्वर दही होता फिर इसको पर शिल् एक्दम 21 चांडी जैसे जिखता एगजेक चांडी ससर बहता है इसमें पर्जेंट ओनता है म Cookie कि मुट निकलden कोपर जिंक तो उसके कोडिंट पर शाल एंग अपनीकल कॉपर अपैया लियाएगा तो अपने को सेकेंड को पर मिल गया, ठीक है, तो एजी खुद नहीं होते है, कन्फूज को निकली दिया गया एजी है ना, तो नेक्स्ट बात करते हैं, और 21 में क्या आगया है, सेकेंड, नेक्स्ट टील करते हैं, डियर, यह अच्छा कुछ नहीं, अलगी सिंपल साया, विच अगुद डिजॉल हीं, होट एंड कंसेंट्रेड अनुएज, मतलब गरम और सांधरित अनुएज में कोण डिजॉल होता है, वैसे भी, होती होती हो, खुद बेसिक नेचर के होती है, खुद छारी प्रकरती के होती है, तो बेस के अंदर डिजॉल तो नहीं होनी चीए, लेकिन जोironी सिर्एमधे मानी, इस दोनों से नेक्स्ट अपने बाद, सिम्पल से क्वेशन NCRD related, 23 क्वेशन, नेक्स्ट एग, हाउ मैनी अन्पेड एलेक्टोन्स अर प्रेजेंट इन नाई प्लस टू, नाई प्लस टू, अपने देखा ही था की 3D8 configuration होता है, स्वरी, नाई प्लस टू में, 3D8 configuration, तो आरगल 4S0 and 3D8, 4S में कोई लेक्टोन प्रेजेंट नहीं होता, तो इसमें electronic configuration किस तरह से रजा है, बैटा हूँ, एक, टो, इंच, यार, ओन, छे, इस वाँ तो राट, दो अनप्रेट एलेक्टोन बत जाएंगे, तो कर्रेक्ट टांसर विल भी सेकेंड, नेक्ट नाथे 24, electronic configuration transition element, इन प्लस 3 oxidation state, प्लस 3 oxidation state के अंदर इसका configuration यह है, ना, यह देखना आपको, यह फिर ऐसा देख लो, अभी इसके अंदर कितने electron है, यह चेक कर लेते हैं, यह व्यासन तरीका है, 18 और तक क्यों होगे, 18 फिर 5, और एड कर दो 23 नंबर पर आ गया, और यह दीवो तीन electron नहीं होते है, बाई चांस, नहीं है, तो 23 आ राए, इसका एक्स एलिमेंट्स हो भी है, वो प्लस 3 में जाएगा, वा आइरन ही होगा, अब इससी बात है, 3D5 प्लस 3 ओक्षिदेशन स्टेट में कम से कम से कम, तीसरी चोथी वार काम में आ रहा है, तो 26 नंबर पर आएगा, आएन ही एलिमेंट, क्योंकि आरन 26 होता है, उससे 3 प्रोपर्टी ओफ इंट्रिस्टीशल कमपॉंड, वादब इंट्रिस्टीशल कमपॉंड के लिए कौन स्या गोण सही नहीं है, ये एक बच्चे धियान रखे कि गलती क्या करते हैं, कि सही नहीं या सही है, तो नहीं पूछा गया है, और वैसे ऑप्शन से काफी अत्तगा बढ़ जाता है, लेकिन उनका गंडुक्टीविटी जो रहती हो, चाएंटने प्सक्रणा होता है, तो बेचा सही नहीं है, सिमिपल से क्या क्लैन के विएनसक्टियान के बाता है, बहुत प्यारे प्यारे अच्टक्टि सिक प्रते हैं, तक गडिप आते हैं, चालकि प्रते और फिर मेंगनेत इन हो जाएगा मन फूर मैंए अब इसकी स्ट्रेक्चर की बात करते हैं बौछिया आ जाएगा पर मैंए अब । प्रस्तुर है ग्रोंेट्राइगा तो एमेंग गशे में और अजए mobil ही सब्सक्राइग पर हृबिए उससांude सब्सक्राइब करेक्ट चलो नेक्स्ट बात करते हैं 27 के लिए विच फॉलोविंग इस एंफोटरिक और अच्छा क्वेश्चन कोन सा उभेधर्मी होता है तो उभेधर्मी चाहिए हाइड्रोकसाइड और चाहिए और तुम्हें याद होगा तभी अंसर आएगा और NCRD अपने बात की थी चाहरी प्रकृति का होता है वी टू फाइफ उभेधर्मी प्रकृति का होता है वी टू फॉर लेस बेसिक इन नेचर मतलब इसमें NCRD में लिखा हुआ है एक एक्जेक्ट लाइन बता रहा हूं जो एक्ट बेस बहुत दोनों के लिए रेक्टिविटिस ह हो करता है लेकिन वी टू फॉर जो है वो एक्टिविटिस हो करता बहुत वीक बेसिक नेचर का होता है तो इसको बेदर में अपन काउंट नहीं करेंगे तो बेदर में दो आ रहा है और उनका दूनक पेर पहली option में दे रखा है तो करेक्ट आंसर विल भी फॉर्स 27 फॉर् खोड़ाय है तो और इसका रहा है उलेक्टोनिक विन्यास कों से शही है तो एफ बिलों का जवाब देख होगा है और ये तीन जैने से हैं जिसमें डी के अंदर एक अजिए अधर बारस दी केंदर कोई लेक्टोन नहीं होता दीक ये लेक्टोन चील लेता है तो आए एक होता है कारण क्या है कि गेडोलीन में F7 configuration बनता है और इसमें लड़ाई कभी यह नहीं होता है कि 3 आएगा 4 आएगा 5 प्रिंसिपल quantum number की लड़ाई नहीं होता है F में कौन सा electron आए किते हैं को D में किते हैं मैं एसमें 2 रहते ही रहते हैं एसमें 2 electron रहते ही रहते हैं तो आप देखोगे कि F7 इसलिए होता है कि इसका half field configuration होता है अदर्वाइस सब में D0 ही होता है तो मेरे को F7 पर जाना है और क्योंकि आप सब को होता है कि जो सब्सक्राइब होता है और 5D बढ़ा जाता है 4F बढ़ा जाता है और फिर 6P की बारी आती है लेकिन 5D में एक इलेक्टर हो जाता है उसके बाद 6S2 आएगा और फिर 4F की बारी आएगी और आप सब को बताएगी जस्ट इस से पहले जो इनर्ट गेस होती है 54 नमबर वाली ह होती है 54 55 56 यहां जाएगा फिर 57 यहां जाएगा 58 से अपने बता ही इस्टार होता है तो 58 से इस्टार गरना 64 तक चलना कितरे इलेक्टरन हो जाएंगे 58 59 60 61 62 63 and 64 65 64 पर गेंडो लीनिय में एक दो तीन च्यार पांट छे साथ एफ के अंदर साथ एलेक्टरन जाने चीए तो सके अंदर हो जाएंगे साथ एलेक्टरन बाइचांस देखो मैं काम तरीके से कर रहा हूं मुझे बता है कि से जश्ट पहले सिक्स से जश्ट पहले इनर्ट के साथ है वह 54 नंबर पर होती है एस कंदर दो एलेक्टरन गे तो दो एक नमरोर इंक्रीज हुआ फिर दी कंदर इस लेंन्ध है न्मा गया 57 58 चाह van याज किवारी यह रहा है इस है अपसफिप्टे इस दो एट्विडिक नंबर पता है तो 50 यह यहां तक चलता है वहां जाना सा भूलता हूं ग kindergarten गई जीर रखते जिसमें F7 वाला configuration बनता है, या फिर लास्ट में एक जगह बनता है, F14 वाला configuration, मतलब मैं इतना से गहना था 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 हूँ, D1 सिर्फ तीन ही जगह मिलता है, और कहीं नी मिलता है, लेंथ ने इसके अंदर तो, जिसमें से gadolinium होता है, या इस पेसल के वी एफ-7 configuration उना रहा हाता है, अह फील, इस्टेवल configuration, earth पुर रिस थाइ विन्यास, होलेके कारण, ठीकिए अच्छा एग्जामपल, पूछ जाते है electronic configuration एक्जाममें, वें acidified k2Cr2 solution एक जाता है, sO2 solution is added to s n plus 2, salt और s n plus 2 changes to, मतलब जब अमली कर दो acidified, K2, CR2, no doubt oxidizing agent, oxykarak है, और SN10 को oxykarth करेगा, तो plus 2 सही यह oxykarth होता है, plus 4 oxidation state में ही जायेगा, plus 2 यह plus 4, दो इतरीक oxidation state में रती है, नहीं, oxidize करेगा, तो इसमें वैसे option भी आप देखो, नो, plus 2 से plus 3 हो सकता है, plus 4, तो इसमें stable कौन सा होता है, plus 3 और plus 4 में, सकता है, plus 4 stable होता है, तो और correct answer will be plus 4, तो इसका answer आता है, 3rd, SN plus 4, तो नेक्स चलते हैं, 30th number question, यह इस इंपल सा question है, question मुल रहा है, which of the following statement is not correct, जो सही नहीं है, फिर से बोल रहा हों कि बच्चे इसमें गलती करता है, not correct है, है correct में, तो which is not correct, तो इसमें बोल रहा है कि copper libinate hydrogen form acid, तो सिंपल से बात है, copper acid के साथ reaction करने पर hydrogen gas नहीं देता, पहला incorrect statement आगे हैं अपने पास, क्योंकि copper जब भी react करता है, तो वो acid नहीं देता, क्योंकि वो ECS में hydrogen से नीचे है, और केवल acid से reaction करने पर एक जनरल statement लिया जाता है, हाला कि सारी metals में उन्हों ECB dependency होती है, तो जो ECS में hydrogen से उपर आता है, जनरली वो acid के साथ reaction करके H2S release करते हैं, तो इसका answer, first user, incorrect बुचा है, not correct है, गलत है, ठीक डीर, चलो, next deal करते है, 30 questions, which of the following has lowest ionic radii, है, देखो इसमें भी अपने को radius याद करने की ज़रूत नहीं है, कों से सबसे चोटी radius है, कब सबसे कम आयने की radius है, तो इसमें, जब भी आपको इस टाइब कोशन एक जनरल आइडिया लगाना है, यससे याद नहीं करके जा सकते हैं सारी radius, तो जनरल आइडिया बहुता है, कि ज़से ज़से लेंड, ट्रांजिसन कोंट्रेक्शन के कारण, जो संकर्मन संकुचन के कारण, लेफ्ट व राइड जाते है, रेडियस घठती है, तो सबसे राइट मोस्ट अप देखो, ब्रोंज, तो विसी बहते हैं कि ब्रोंज के अंदर कोपर ही परजेंट होता है, यह वो चीज़ें तुम्हें याद होगी तुहां से तुरंट आएगा, याद नहीं है, तो दिक्कत आएगी, शिंपल सा अलो ही है, ब्रोंज, नेक्स्ट बात करते हैं, 33, 33 मोल रहा है कि विच इस नॉट रिक्वाइड फॉर कॉंपलेक्स फॉर्मेशन, अच्छा क्वाशन है, आपको बता है, तो कॉंपलेक्स जब भी बनाते हैं डीग लोग कि उसके कुछ खास सर्ते होती है, इसलिए वो कॉंपलेक्स बनाता है, उसके क्या सर्ते हैं, वो नहीं पूचा, क्या नहीं है, तो सर्ते बड़ी प्यार से NCR डिम लिखी हुई है, एक उसके पास पॉजेटिव चार्ज ज्यादा होता उन पर कैटाइनिक चार्ज, इसलिए चार्ज डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है, पर्जेंट होते, ता कि लोन पर रखे जा सकें उसमें, जो भी लिगेंड है उनके दबारा, और उनकी खास बात एक होर होती है, यदि फ्री ओर्बिटल है लोन पर रख रहे हैं, और चार्ज डेंसिटी जादा हो, इतो भी तो लोन पर रखे हो, चार्ज डेंसिटी क्यों उस्ता है, इसका कारण नहीं है, और वैसे भी परिवर्तन सी इलोक्षी गान उस्ता बहुत अच्छा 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 है, लेकिन वो कैटलेटिक नेचर होती है, जो पर बोलते हैं कि उत्प्रे रखे रखे गुण के अंदर काम मैं आती है, विसलिए, तो नहीं रिक पा अच्छा है, तो चुम्बे की अगून होता है, उसी को पन चर्चा गरते हैं, क्योंकि उसके अंदर जो आर्बिटल मैगनेटिक मोमेंट अओ चार्च हो जाता है, वो चैंसिल हो जाता है, आउटर से क्योंकि दी आर्बिटल थोड़ा आउटर प्रोजेक्टेड होते हैं, जो n वाला formula पन लगते हैं, वो spin only magnetic moment ही है, जो root 1 into n plus 2, तो आपको simple सा देखना, इसमें unpaid electron जारा है, उसमें सब्से जारा है, titanium 1 unpaid electron, mn plus 2 में 5 unpaid electron, इसमें 5 unpaid electron इसमें black value highest जारा हो जारा हैंगे, इसमें सब्से जारा हो जारा हैगा, आए फे में फिर भी चार अन्पेड लेक्टोन है जबकि इस यो में भी चार भी तो नहीं हो गया हो किडियर तो आंसर के आजाएगा अपना सेकेंड इसमें हाइस्ट इसमें ओली मेगनेटिक मोमेंट होगा नेक्स्ट बात करते है थर्टी फाइफ में फे कोनी को नहीं कोन या ना सिम्पल सी बात यह लिखर का एक सेटर्ट बात करते हैं और क्योंकि प्लस टू उक्सिडाँ स्टेट में इनकी जर्णॉल और त्री होती है अपने थोड दिर पहले चर्चागी थी व्लस टू में आ चाहिए तो इस टेई प्लस टीन में आजए आगी बात समझ में, तो केवल और केवल किसके तरह भीएव करेगा, आप चाहिए कितला तो 36 पर अंसल आजाएगा, सेकेंड, नेक्स्ट है, 37, यह बड़ा सिंपल सा क्वेच्शन है, तो टोटल नंबर अफ इने ट्रांजिशन है, हाँ, इने ट्रांजिशन विएट्र अलिमेंट्स होते कि एप एले ही पदा होना चाहिए, तो बिल्कुल सा क्वेच्चन है, आंतरिक संक्रमन तत्वा होते कौन से हैं, त इस तरह 3D में पीछे की तरफ लगया रहता है, तो इसके अंदर प्रजेंट होता है, तो इसको आंतरिक बोलते हैं, इंदर बोलते हैं, तो टोटल F बोग बें 28 अलिमेंट होता है, तो कराक्ट टांसर विल भी 28, लेक्स जबते हैं, 38 की तरफ, यह भी सिंपल से question है, तो मर्कूरियस आयन इस रिपर्जेंटेड एज, मर्कूरियस आयन को किस तरह से परदरसित किया जाता है, तो सिंपल सी बात है, जो मर्कूरियस आयन है, अस का मतलब वो positive oxidation state है, और कम वाली में है, और एक कम वाली में ज्यादा वाली है, तो मर्कूरिय की कम वाली oxidation state plus 1 होती है ये अब और करक्त रांसर नेक्सट बात करते हैं मेर्ट इसनाइन इंट प्लीनने चाहर इसएंलेक्तन अप्मल इसकस यॅच्छीस jau करना है तो देखों ग्राउंड इस्टेट में 13 लेक्ट्रों का मतलब यह हो गया के ल एम के का उना न बरावर 1 लाट न बरावर 2 एम गणा न बरावर 3 अब थर्ड के अंदर और यह अलिमेंट्स वाएं थर्ड काम में रहा है तो थर्ड में आपको बता है कि 3S होता है होता है 3P होता है और 3D भी होता है अब टोटल एलेक्ट्रों किक्ते होने चाहिए 13 होने चाहिए तो यहां पर दो एलेक्ट्रों पोसिबल है 3 के अंदर क्योंकि अपने को 13 एलेक्ट्रों करने तो पहले 3S ही बहा जाएगा तो इसका इलेक्ट्रोन यहां हो सकते हैं इसके अंदर 6 एलेक्ट्रोन हो सकते हैं और रही बार D की तो D में कितना एलेक्ट्रोन होने चाहिए यहां हो सकते हैं तो D में यही आठ एलेक्ट्रोन यहां हो चुके हैं पांस एलेक्ट्रों D केमदल प्रेजेंट होने चाहिए, टोटल 8 एलेक्ट्रों तभी पोसिबल होँगे, और 8 एलेक्ट्रों, सोरी, प्रस 13, सोरी, 13 एलेक्ट्रों तभी पोसिबल हो पाएंगे, 8 प्लस 5 तेरा, तो इसका configuration मेरे साथ से बना चाहिए, 3S2, 3P6 और 3D5 अब ऐसा configuration दो देखने को मिलता है दो जोगों पर देखने को मिलता है यह chromium के लिए भी configuration होता है और magnees के लिए भी यह configuration देखने के लिए अपने आभ देखते है अपने हो ज़ीवाइता है अपने को आप अपने को और देखते हैं 40 question which of the following element is alloyed with copper to form brass simple सी बात है जब जिंक को अलोई किया जाता है जिंक के साथ को अलोई बनता है उसको ब्रांच यहापर अपन बोलते हैं पीतल पीले रंका होते है इसलिए इसमांसर क्या जाएगा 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 नेक्स चलते हैं 40 का आंसर थर्ड आजाएगा 41 पे चलते हैं डियर 41 बोलता है विच अफ फॉलोविंग पेर इन वाल आइसो एलेक्ट्रोनिक स्पीसीज या इसो एलेक्ट्रोनिक्स आयन कौन सम इलेक्ट्रोन किसें के समान है तो सिंपल सी बाद में 25 होते हैं तीन एलेक्ट्रोन रिलीज हो चुक और इसी तरह के क्वेशन आता है एक्ट्री नीट पे बहुत सिंपल से क्वेशन आते हैं देखो आपको ऐक्रेट करने सही करने जारा ज़रो रही हो चलो नेक्सट बात करते हैं 42 question number पे कि कि जब C U A104 के साथ मिक्स किया जाता है तो क्या सोलिशन वनता है D-Block के NCRD बहुत पहरी रिक्षन दे रखिया कि जब C U I2 या C U प्लस टू एकपर सोलिशन ओफ I- के साथ आता है तो एक्चुली अपने उसमें NCRD लाइन लिखी रहते हैं कि जो transition metal से वो higher oxidation state में fluoride के या oxygen के साथ stable होती है उनके साथ जाना चाती है जबकि यही higher oxidation state में बात करें तो iodine वगएरे के साथ नहीं जाना चाती है एवन iodine के साथ अपने higher से lower में आजाती है तो इसमें फिर reaction में product क्या बनता है क्यों higher में stable नहीं है इसमें CUI2 इसमें नहीं होता तो इसमें क्या बन जाता है product CU2 I2 copper plus 2 से plus 1 में आ जाता है तो copper न जो electron लिया है वो iodine से लिया हुआ है तो iodine minus 1 से 0 oxidation state में आ जाता है और साथ में जो ions है इसमें K plus काम में आ रहा था साथ में और इसमें CU2 वापस में connect हो जाएंगे यदि पूरी complete reaction लिएक्शन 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 तो अपना main product जो है वो क्या हो जाएगा CU2 I2 and I2 और एक redox reaction इसमें copper plus 2 से copper plus 1 में गया है और iodine minus 1 से iodine 0 में गया हलाक कुछ iodine minus 1 में है लेकिन और अपना iodine को justify करेंगे इसमें रिलीज किये है तो इसमें इसमें को लिया किसने copper ने है copper electron लिये तो आई कहां से iodine के पास से ही आये होंगे तो बहुती प्यारी redox reaction इसमें लोजिक में बता है क्यों होती ही reaction लेचर में चलो तो आंसर इसका क्या हो जाएगा CO2, I2 and I2 और साथ में आयांस भी आपसे mix हो जाएगा थर्ड आंसर विल भी correct ओके डियर चलो next चलते है 43 थोड़ी speed बढ़ाई है क्योंकि थोड़ा fast करना पड़ेगा simple simple से question है which of the following will act as oxidizing agent इसमें बहुर अच्छा concept है कि जो deep लोगों अपने बोलते है कि upper element higher में जाने stable नहीं होते है थोड़ी देर पहले concept deal किया था मैंने upper वाले higher oxidation state lower में रहना चाहते है और जो नीचे वाले lower element जो नीचे वाले element है वो higher oxidation state में stable है तो इसका मतलब नीचे वाले element higher में इस्टेब तो oxidizing agent का काम नहीं करेंगे न वाहिसाब जबकि उपर वाले किया है higher में उपर जो अपर जो अपर इस्टेब नहीं है तभी तो chromium प्लस 6 में oxidizing agent है तभी तो magrains प्लस 7 में oxidizing agent है लेकिन उपर वाले तभाई oxidizing agent का काम करते हैं इसमें आंसर जाएगा first next 44th number question which of the following pair has the same size किसका size same है तो बढ़े simple सा question है जो अपने थोड़ी दिर पर ओर डील किया था कि जो length and contraction जो effect आता हो किसमें तो जिरकोनीम इन 1.5 pm पे तो जो size same होता है जिरकोनीम इन 1.5 mm का almost size same होता है और बच्चे को यह question देने का logic है कि actually जो radius in general, in general बोल रहा हूं ऐसा always नहीं है जो atomic radius रहती है इन generally ionic radius में भी ऐसा ही trend रहता है तो जिरकोनीम 1.5 mm में आप natural form में भी 1.5 mm का difference होता है और plus 4.5 mm में भी almost 1.5 mm का difference होता है जो के negligible मान सकते है अपर लोग और इनका भी almost size same होता है तो 44 कान से जाता है third next 45 transition metal form binary compound with halogen binary compound होले एक transition metal होगा, दूसरा non metal जो halogen का होगा उसमें बोला जारे विच आप फॉलवग एलिमेंट विल फॉर्म MF3 टाइप compound मतलब जो शंकरवर धातू है है लो जोन उसके साथ द्वी हंगी मतलब दो जने है ना और इसमें भी MF3 M यहाँ deep low का धातू है तो कौन MF3 परकार का योगिक बनाएगा तो इसमें प्लस तीन ओक्सिदा का अपने को पता चली रहा है तो यह एक प्लस 3 Oxidation State वाला होना चाहिए तो chromium जो है वो प्लस 3 में होता ही ए तो आंसर बैसे Chromium होई गया ऑगे प्लस 2 में है यह प्लस 2 में है यह प्लस 2 में है तो प्लस 3 का जो बनता है वो Chromium ही बनाता है तो आंसर इली फॉर्स्ट CRF3 ओके डियर तो अपने को चेक करना है कौन सा नहीं है तो सीओ नहीं है पहली बाद यह अपने वती नहीं बात कर लिए थी हाइड्रो कार्वन नों रबने बर नहीं है सब्सक्राइड करेंगे पर जाएडसर होता है उनकी प्रकाश नियुक्तलिख वोटा इसको दूमके तो यह जो इस्कों बनता है वह दो तरह एक तो अक्शिडाइजिंग होता है reducing जो बनता है वो ठंडी जगों पर जामोस्चर होता है उनकी प्रजेंस बनता है oxidizing photo chemical बोलते हैं इसको जिसमें oxidizing नेजर होती है actually और जिसमें oxidizing gases generally O3 and O2 present होती है और high concentrated oxidizing agent होता है इसके अंदर present होते हैं जब कि उसके अंदर oxidizing nature का होता है और इसमें oxidizing nature अब पूछ रहें आगी चलते हैं क्वेश्चन के बारे में one of the following is not and को नहीं है यह पूछा जारा है इस स्मोग बेना कौन सा प्रकास रासेंग दूम के हूँ का घटक नहीं है तो अभी बात की थी अनोटूस के अंदर present होता है ओ थ्री प्रजेंट होते हैं लेकिन इसमें ऐसो टू प्रजेंट नहीं होता कि ऐसो तो जो दूसरा जो वेराइटी और दूसरा रिदूसिंग अभी डिदूसिंग के बार में जर्चा और वही पुछा जारा है कौन सा इनकरेक्ट है ठीक है इस में कंपोनेंट अप्रदूस्ट बाइएक्शन आफ संलाइट नहीं आपको बताएगी यह जो संलाइट से संलाइट से तो कौन से मनता है फोटो चलो नेक्स्ट चलते हैं 48 पे हैं बायो केमिकल ऑक्सिजन डिमांड ब्योड बहुत इंपोर्टेंट चीज़ है और यही बात बताता है कि वह उसमें जो ऑर्गनिक इंप्योर्टी जादा होती उसमें तो ऑक्सिजन खतम हो जाती कम पढ़ जाती है किसके लिए जो एक्वे जो प्योर एक तरह से कोई दिक्कत निया चलो फॉर्टी नेक्ट बात करता है 50 के लिए विच आप फॉलोगिंग स्टेट्मेंट इस रों कौन साथ ने फिर से गलत मुशा गया है और जो इस नोट सब्सक्राइब के लिए प्रेस्पोंसिबल होती है तो सब्सक्राइब हालां कि और अप्सर पढ़ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है चलो ऑजोन कैन ऑक्सिडाइज सल्फर बिल्कुल एस सुथरिम कनवर्ट करती है ऑजोन होल इस थेनिंग आफ बिल्कुल पतला जहां ऑजोन लेयर पतली होती जाती है क्लोरो फ्लोरो कारण सी एफ सी कारण तो उसको जोन होल अपने बोलते कहिंगे से और अजवान इस प्रेडिश अप्र लैट पॉस बिल्कुल बात है सही बात है और वह यूवी रेको जो अपर जो स्ट्रेटों स्पेर होता है वहां पर ही बनता है और वहां पर यह एक्शली यूवी रेको रोख के अपना आपको मेंटेन रखता है अपने जो फोम है उसको मेंटेन रखता हो के लिए तो यह तीन ओप्सन सही है तो 50 का अंसर आजाएगा फर्स्ट कि नेक्स्ट बात करते हैं 51 के लिए वह सीवेस कंटेनिंग और गनिक वेस्टिस शुड नॉट बीडिश्पोजिं वाटर बोड़ी बिकाज ओफ मतलब इनको क्यों पाने में डिरेक्ली आप मिलाओ क्यों नहीं मिलाना चाहिए इससे क्या दिक्कत आती है आप जो ऑर्गनिक वेस्टिस होते हैं उनको बैक्टेरिया जब डिकंपोज गए तो ऑक्सिजन चाहिए होती है उनको तो उससे ऑक्सिजन का तो कंटेंड हो धिर क्यों होने लग जाता है तो क्योंकि उनको बैक्टेरियाज कुछ ही होता है तो इस भी क्या हो जाएगा डिक्रीजिन अमांट ऑफ डिसॉल्ड ऑक्सिजन और यह एक्वेटिक लाइस के लिए नुक्सान देती है तो आंसर क्या आजाएगा थर्ड तो इसका आंसर हो इंट्रेस्टिंग टोपिक मेंली क्वेशन नहीं से बना गरता है तो कौन सा फॉट्टो केमिकली के लिए सही नहीं है या रॉंग है गलत है तो फॉट्टो के इट है इस हाई कंसेंट्रेशन ऑफ और और बिल्कुल यह जो ऑक्सिडाइजिग नेचर का होता है और और ऑक् न में इन दोने स्टेटमेंस बधाथन रहा है बिलकुल मध रिवस स्टेटमेंटे से कोई एक सही होगा तो second insert आजायगा कि वह गलत स्टेटमेंट है नेक्स्ट 52 में बात करते है और गे अनव 보여 और अर्थ इस नॉन आज एट्मोस्फ़र बिल्कुल सही बात हैं द लोवेस्ट लेर अफ दिस एक्षाइब टैनी किलोमेटर अधर से जो टैनी किलोमेटर तक जो होती है उपने इसको बोलते हैं छोग मदल है ट्रोपोस्पेर उसके बार में आता है स्ट्रेटोस्पेर जहां या फिर एर पोलिशन, मिटी, मर्दा परदूशन, जल परदूशन और वाईव परदूशन को अपने डील किया है उसके बार बात करते हैं अपन लोग 53 क्वेस्टिन नंबर दाइन आत्रोजन और ऑक्सीजन और में कॉंस्टिवेंट और बिल्कुल से बात लगभग 80 पर से नाइट्रोजन और अरमस्ट उसके बचिवी में लीकॉस्टिवेंट ऑक्सीजन का ही है तो फिर वो आपस पर रिएक्शन क्यों नहीं कर रही क्यों बट इस दून आप और वो तोड़नें बहुत एनर्जी लगती है हाईली अंडो थर्मिक रिएक्शन उसमा सूसी अभी करिया उच्छ ताप पर होती है तो इतने हाई टेंपरेचर रिएक्शन होती है वो नोर्मल टेंपरेचर पे नहीं हो सकती है और हो जाधी दिखिया हो था खतम हो जाता है है और सब कुछ अब ऑक्सीजन ही नहीं होती तो मतलब नाइटरोजन के साथ रिएक्शन कर भी लेती एंट्वीदी ओक्साथ रिएक्शन करती एंट्व जाधा है वाहिसा और ओट्व लिमिटिंग रिएजेंट का काम गयता तो ऑक्सीजन खतम हो जाता है वहाँ पर ओके तो देखते हैं और रिएक्शन इस एंड़ थर्मिक बिल्कुल सभी बात उसमा सोची है उसमा लेती है रिक वेरी हाई तेम्परेचर बिल्कुल सभी बात उसमें अच्छा का सा तेम्परेचर चाहिए इसली नहीं हो पाते अधर्वाइज हो जाते कोई दिक्कत नहीं हो के चलो वैसे कंबस्च्छन डीक्शन होती है उसारी अल्मोस्ट एग्जो थर्मिक होती है लेकिन इस नाइट्रोजन को छोड़के क्योंकि ट्रिपल पॉर्ण को तोड़ दें बहुत चार एनरजी लगती है चलो ए ट्रिपल बात करते हैं तो पॉलुतें विच्छा पॉलुतेंट है कि कुछ ऐसे प्रदूसक होते हैं पॉलुतेंट तो डारेक्ट निचर में इनबोर हो रहे हैं जो एक्जोस्ट है धुआ जो निकलता है विकल से तो डारेक्ट ली आपके आपको पॉलुत कर रहा है और निक वेस्टेज आपने टिगा दिये मतलब बड़े रिजर्वर वागर है तो डारेक्ट पॉलुतेंट है आपने पैश्ट रहिष्स काम में लिए ही पैश्टेस अपने काम में लिए तो डारेक्ट पॉलूुतेंटिन काम लेकिन कभी-ज़दो और यहाँ बहुत है कि निचिए पसूर्द करने वाला कार राहा है परतुसींश तो उस पॉलृटेंट से नया पॉलृटेंट वह सो नया पॉलूशन कर रहा है उसको बहुत है से कंडरी तो यह बहुत अच्छे फोटो केमिकल बता रखा है बात करते हैं से सीदा नहीं है यह डारेक्टी है अधिरौ कार्बन इंबलेंड कार्बन सीदा नहीं हो सकता है हाँ पी-ए- एर्षी एसेटव doublebacks होता है पी- औ्जय जो फॉटो केमिकल स्मोग होता है से और यह पफ़ार्टरियोता होता है जो चैनल से अनल रिटेनों मैं करते हैं उनसे फिर यह आगे प्रोड्यूज होता है ओके यह आगे जाके सेकेंड्री को क्रिएट करने काम करता है जब फोटो केमिकल इसमों में करने होता है तो कि दियर चलो 55 में आंसर हो जाएगा थर्ड आपकोशा क्वाफन बात करते हैं 56 में विच इस स्ज हई स्फेटमेंट प्रकुंध जाती जब वह समता बंदल बनता है लेकिन से और बहार जाती है चार्चा करते हैं या दे साथी होजाथी हire नेक्स्ट बात करते हैं वर बबढ़ चर्चा करते हैं ओजोन होल इस फॉर्म इन ट्रोपाइस्पेर ये तो गलत होगे वे सभी ओजोन होल इस थीनिग ऑफ ओजोन लेर और ओफ स्थेटर इस्पेर सम प्लेसे बिल्कुल सही लग रहा है यह जो समता पंडल होता है जो आप लोगे नुकसान पहुंचा रहे हो आने वाली पीडिया इसको भूगतेगी नेक्स्ट बात करते हैं जो भी यह पॉल्यूशन कर रहे हैं इसको कैसे मिनिमाइज करें तो चलें तो क्या क्या करें इस तरह से उससे पॉलिशन कम हो सके क्या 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 साक करना जहीं से बता नहीं नहीं कि आप से बल्कुं सही बात है अपको में तो आज भी हमारे घर में देखा जाता है कि गर्में जो वेजिटेबल वेल उससे सोप बनती है बड़ी नेचरल सोप होती है लेकिन जो हाई ग्रेट जो डिटर्वेजेंट वगेर होते हो नेचर को बहुत लुकसान देते हैं अचली वो पानी को घराब गरते हैं और भी जिस स्मिटीम् हो जाते हैं इवन इसका प्रैक्टिकल एक्जांपिल या देखोगे उस डिटरेजेंट के पाली आज जाते हों तो पेड़ वो किसी जाते हैं या फोलीट फजाते है और घराइजक् अ ढिय नेक्स बात करते हैं भीuben partnership यह गरता है यह नहीं नीचर को किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुंचा सकता, ह2o 2 जैसे से डिकॉंपोस होगा टूटा गये तो ह2o ही देगा या o2 देगा तो किसी तरह से नुकसान नहीं पहुंचाएगा तो यह अच्छी बात है कि आप preaching action जो भी काम में लेने हूं, तो ऐसे क्लोरीन वाले काम मिलेने के अब ही आप H2O काम मिल वाचे मड़ाइगा बढ़ बढ़ा change recovery-regulationary change अब अपन pollution कम करना चाहिए तो ओकी दिनेक्स्ट बाद करते है, using y-cycle for training बिल्कुल सही बाद, मिलन आप cycle काम मिलना जहां Het पेटरोल डिजल आप जो एक्जोस्ट निकलता है तो उसके वजाए साइकल काम मिलो ना कोई जत नहीं जाती है साइकल काम मिलेते हो तो बिल्कुल हेल्थी है सही है हाना और इवन इस्टुडिन लाइफ में मानता हूँ है अपने बाद साइकल होनी चाहिए यह आप आराम से सब प्रिये यह आप तो क्या है वायक्स निकलेगा नुकसान होगा तो आशए मनलब जितना पॉसिफ़ील हो सेक है जितना पॉसिफ़ल हो से कि आप इसमें सैकल काम में लो और एक्ज़ली हम लोग के टाइम में तो थो यह तो दिषीक से ही जाते है थे मों बहुत सही रहता का युज जंग लाश्टिक केंज ना ना प्लास्टिक करेगा क्या कुँंक हर तरी सतरी सोप्लुट करता है नेचर को तो प्लास्टिक काम में नहीं लेने का तो ग्रीन केमिस्टी में नहीं यह वो ओकेट चलो नेच्ट बात करते हैं 57 प्वेस्टन का 58 प्विटीएट सोरी विच्व फॉलोइंग कंडिशन सोस्द पॉलुटेड एनवार्मेंट किसे पता चल रहा कि पॉलुटेड है कि ये यह रोओ अनटि प्रशन पॉलुटेट वाटर को रिपर जिना तोसे ये विछन में था इसकत टेटेड़ करता है है यूट बात करते है नहीं रखने का क्योंकि ऑ यूटी-10 मुख्या नहीं राखने का नहीं नहीं हूँ पॉलूटेट वह जख्यार को पॉल्यूटे तो फाइव से कम था ठीक था लेकिन जारा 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 पॉलिटेट वोटर को रिपर्जेंट करता है थर्ड आंसर आजाएगा नेक्स्ट बात करते हैं 59 अधिक सदिक हो चकता है हलागी लेट टॉक्सिक नेचर का होता है अ कि मुझे तरफे यादट है कि यह पी बीडन होता है 50 फ॥ से जारा नहीं होना चाहिए तो 50 फ्य॥ ्पी बीबी से जारा नहीं होना च lid कै तो 59 आइग का जायएगा जाएगा, second, next, last, 60 question, the acid absent in acid grain, ये पुछाए कौन absent है, कौन acid absent है, तो simple सा question है कि acid grain में कौन-कौन present होता NCRT, बहुत प्यार से लिखा हुआ है, CO2 को वज़े से H2CO3 बनता है, NO2 को वज़े से HNO3 बनता है, SO2 को वज़े से SO2, SO2, SO3 में convert होता है, जिसे H2CO4 बनता है, और finally, ये तीनों present होते हैं, तो PAN इसमें present नहीं होता, तो answer will be first, 60 मांसर आजाएगा, first, उमीद करता हूँ, आपके सबके वेपर बहुर अच्छा हुआ होगा, तो thank you so much, चैनल का आप subscribe करें, वीडियो को like करें, share करें, thank you so much for watching,